Hello students, welcome to ATP STAR KOTA। तो देखिए बच्चों, आज हम iit jee की मैथमेटिक्स स्टार्ट करने जा रहे हैं और सबसे पहले जो बच्चों चीजें हम कवर करने वाले हैं, जो आपका पहला चैप्टर रहने वाला है that is basic maths. तो basic maths के बच्चों आपके पास में जो लेक्चर्स रहेंगे उसमें जो फर्स्ट आज का आपका जो लेक्चर है that is number system. Number system से रिलेटेड कुछ अच्छी अच्छी बातें हम आज के इस लेक्चर में सीखेंगे। और इस पर्टिकुलर लेक्चर में बच्चों हम क्या कवर करने वाले हैं, नंबर थ्योरी और एचसीएफ एंड एलसीएम के बारे में इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम आज बातें जो वो जानने वाले हैं। ऑब्वियसली इन दोनों चीजों के बारे में आपने बचपन की क्लासेस जो है उनमें भी काफी कुछ जो पढ़ा हुआ होता है, बट आज बच्चों आपको वो तो सब मैं दोबारा से सिखाने वाला हूं, इसके अलावा कुछ नई नई अमेजिंग चीजें जो वो हम सीखने वाले हैं। और बेसिकली इस लेक्चर का जो पर्पस है वो आपका बच्चों धीरे धीरे basic maths जितने दिन चलेगा उसमें आपका, आपको मैथ्स में जो आपका इंटरेस्ट है वो आपको डेवलप करना है। क्योंकि बच्चों मान के चलिए कि आगे की पूरी मैथ्स 11th class 12th class की जो पूरी iit jee की मैथमेटिक्स होती है वो पूरी इन्हीं बेसिक्स पे ही टिकी होती है। तो ये मान के चलिए कि बच्चों अगर ये स्टार्टिंग के basic maths के 8-10 लेक्चर आपने बहुत इंटरेस्ट आपने डेवलप कर लिया और अच्छे से सारी चीजों को बहुत ध्यान से अगर समझते हुए चले हैं तो आगे की मैथ्स जो आपकी बहुत स्मूथली चलेगी। बट बच्चों अगर यहां पे अगर आपने अच्छे से मेहनत नहीं की, अगर आपके कॉन्सेप्ट्स, आपके बेसिक फंडामेंटल्स अगर वीक रह गए, तो फिर आगे की मैथ्स जो आपने सुना होगा ना कि जेई की मैथ्स बहुत टफ होती है, तो वो एक्चुअल में टफ उन बच्चों के लिए ज्यादा होती है जिनके बेसिक्स जो है वो स्ट्रॉन्ग नहीं होते। क्योंकि आपको भी पता है पूरी मैथ्स जो उसी फंडामेंटल्स जो उस पर चलने वाली है। तो अभी हम लेक्चर स्टार्ट करेंगे, उससे पहले मैं आपको कुछ कुछ चीजें बता देता हूं जो आपको इस पूरी जर्नी में काम आने वाले हैं, जिनको आपको लगातार जो वो अप्लाई बच्चों करते हुए चलना है। पहली चीज यार देखो, जैसे हम स्टार्ट करेंगे आपको सिंपली लेक्चर्स जो उसको ऐसे बैठ के नहीं देखना, आपको ये नोट्स जो वो भी मिल जाएंगे, बट आप साथ साथ में बच्चों अपने नोट्स जो वो खुद से हैंड रिटन नोट्स जो आपको बनाने हैं। क्योंकि जैसे जैसे आप हाथों से अगर खुद के हाथ से आप अगर लिखते जाओगे तो चीजें आपको लंबे टाइम तक याद रहेंगी और साथ साथ में आपका माइंड जो वो भी फास्ट कैलकुलेशन कैसे करती है इस पे ज्यादा आपका डिपेंड जो वो करने वाला है। क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम सोचते हैं कि सिंपल ऐसे बैठ के आराम से घर पे लेक्चर देख रहे हैं, देख रहे हैं, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है, आपको ये भी लगेगा कि आपको सब कुछ समझ में आ रहा है, लेकिन एक्चुअल में बेटा उसमें आपका तो दिमाग लगा ही नहीं है, उसमें सारी चीजें जो मेरा माइंड लगा है तो वो एक्चुअल में आपको समझ में नहीं आता, सिर्फ अपने को थोड़ा सा भ्रम होता है कि समझ में आ रहा है। तो जब तक आप चीजें लिख लिख के नहीं देखोगे तब तक आपका काम जो वो नहीं चलने वाला। तो पहली चीज क्या होगी कि नोट्स आपको हर एक लेक्चर के लिए बनाने, मैं आपको साथ साथ में बीच बीच में भी नोट्स बनाने का टाइम जो वो देता रहूंगा। और जैसे बच्चों अगर मैं आपको बोलता हूं कि किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन को आप खुद से पहले ट्राई कीजिए, तो ऐसा नहीं है कि मतलब आपको कोई देखने वाला नहीं है तो आप उस क्वेश्चन को ट्राई नहीं कर रहे हैं और वेट कर रहे हैं कि मैं उस क्वेश्चन को सोल्व करूंगा तब आप नोट करो। नहीं बेटा, हर एक क्वेश्चन को आपको खुद से ट्राई करना है, क्योंकि पहले आपका दिमाग जब उसमें लगेगा तो चाहे आपसे वो क्वेश्चन हो या ना हो, लेकिन अगर वो नहीं भी हुआ तो एटलीस्ट आपको ये तो पता चल जाएगा ना कि किस मेथड को अप्लाई करने से वो क्वेश्चन जो नहीं हो रहा। तो हर एक क्वेश्चन जो है, जब भी मैं बोलूं कि इसको बेटा खुद से ट्राई करो तो आपको खुद से जो वो ट्राई करना है। अगली जो इंपॉर्टेंट चीज, आपका जो डेली का होमवर्क रहेगा, आपका देखो डेली के टास्क बहुत सिंपल है। जैसे मतलब आपको पता होगा कि जेई जो वो बहुत ही टफ एग्जाम है, लेकिन यार अगर आप मान लो कि बेसिक्स जो डेली के आपका रूटीन है, जो डेली के टास्क है, वो अगर अच्छे से कंप्लीट करते हुए चलते हो तो जर्नी बच्चों बहुत स्मूथ चलने वाली है। ये डिफिकल्ट तब बन जाता है जब हम काफी दिनों तक कुछ पढ़ते नहीं और फिर एक साथ सब कुछ कवर करने की कोशिश करते हैं, तब ये और ज्यादा टफ हो जाता है। तो आपको सिंपली क्या करना है, डेली के टास्क कंप्लीट करते जाना है। और डेली के आपके टास्क क्या है, पहला लेक्चर देखना और उसके नोट्स बनाना, और दूसरा सिंपल सा टास्क है कि आपको जो होमवर्क दिया जाता है वो होमवर्क बच्चों कंप्लीट करना। जो भी आप नेक्स्ट लेक्चर देखोगे, नेक्स्ट लेक्चर से पहले जो आपका फर्स्ट लेक्चर होगा उसका होमवर्क आपका ऑलवेज रेडी होना चाहिए। जैसे आज का जो पर्टिकुलर लेक्चर है ये आपके लिए आप ऐसा मान सकते हो आपका चिल माहौल है, क्योंकि आपका फर्स्ट लेक्चर है, तो इसमें बहुत ज्यादा लोड आप पे नहीं पड़ने वाला, ठीक है। ये धीरे धीरे हम स्मूथली उठेंगे, बिल्कुल बेसिक से लेके बच्चों आपको iit jee के लेवल तक जो वो ले जाया जाएगा, उसकी टेंशन आप बिल्कुल मत कीजिए। तो आज का लेक्चर तो बेसिकली आपके लिए थोड़ा सा हंसी खेल वाला सा लेक्चर रहेगा, कुछ बातें आप इनमें से जानते होंगे, कुछ नई बातें भी आपको सीखने को मिलेंगी। बट अगर हम होमवर्क की बात करें तो इससे रिलेटेड होमवर्क ज्यादा नहीं रहने वाला, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो है बच्चों आपके लिए होमवर्क में नहीं रहने वाले। तो बस आप इन सब चीजों को अच्छे से सीखना है और समझना है कि जो आपने पहले बचपन में जो पढ़ते हुए आए हो उनमें और यहां पे जो है वो क्या-क्या चीजें जो वो डिफरेंस आ रहा है। क्योंकि देखो एक्चुअल में, और इसके अलावा बुक्स की अगर मान लो हम बात कर ले थोड़ी सी, तो आपको सिंपली क्या करना है, जो आपको मटेरियल मिलेगा यहाँ पे वो सोल्व करते रहना है। मैथ्स में देखो NCERT की ऐसी रिक्वायरमेंट जो वो नहीं होती, NCERT से फिजिक्स केमिस्ट्री में रिकमेंडेड होती है कि आपको सोल्व करनी चाहिए, बट मैथ्स में वो वाला लेवल तो जब आप NCERT उठा के देखोगे तो आपको लगेगा अरे यार ये तो बहुत आसान है, लेकिन वो तभी लगेगा जब आप यहाँ पे लेक्चर्स जो है वो बहुत अच्छे से बच्चों देखते जाओगे, ठीक है। तो बहुत ही फन फन में, मजे मजे में बच्चों मैथ्स को करना है, आपको इंटरेस्ट जो डेवलप करना है, मैथ्स से भागना नहीं है, जो बड़ी प्रॉब्लम्स है उनको खुद से सॉल्व करना है, है ना। बहुत जल्दी जब आपको होमवर्क मिलेगा तो ऐसा नहीं कि कोई क्वेश्चन नहीं हो रहा है तो तुरंत सॉल्यूशन पे जंप कर जाए। कई बार क्या होता है कि बच्चे गूगल कर लेते हैं, यहां सॉल्यूशन देख लिया, वहां सॉल्यूशन देख लिया, इससे बेटा आप चीजें कभी भी सीख नहीं पाओगे। तो अगर आपको सीखना है तो ज्यादा से ज्यादा प्रॉब्लम खुद से सॉल्व करनी है, चाहे टाइम ज्यादा लग जाए। क्योंकि देखो दो चीजें होती है, एक तो होता है कि क्वेश्चन को सही करना, दूसरा होता है कि उसको लिमिटेड टाइम में करना। तो दोनों चीजों को अभी एक साथ फोकस करते हुए नहीं चलना, अभी आपका फोकस सिंपल ये होना चाहिए कि कोई क्वेश्चन है वो आपसे सोल्व होना चाहिए, चाहे उसमें टाइम जो वो रिलेटिवली ज्यादा लग रहा हो। फिर धीरे धीरे जब हम प्रैक्टिस करते जाएंगे करते जाएंगे तो उस टाइम को भी बच्चों हम मिनिमाइज जो वो करते रहेंगे, ठीक है। और इसके साथ साथ आगे जो लेक्चर्स रहेंगे वहां पे भी बच्चों मैं आपको लगातार जो इस तरीके के टिप्स बताता रहूंगा, तो उस चीज के बारे में आपको बिल्कुल भी टेंशन जो वो नहीं लेनी है, ठीक है। मस्त हो गए, आराम से बिंदास हो गए पढ़ना है, ठीक है। जिस जिस भी देवता को मानते हो उसका नाम लेके स्टार्ट करते हैं मैथ्स का lecture one, number theory and HCF LCM बच्चों सीखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले अगर बच्चों मैं बात करूं तो आपने जो यहां पे अब तक बचपन में पढ़ा है वहीं से मैं कहानी स्टार्ट करता हूं, ताकि आपको थोड़ी सी फील जो है वो आ जाए कि यस ये चीजें हमने कहीं ना कहीं सर देखी हुई हैं। अच्छा एक चीज और, इन चीजों को देख के ये बिल्कुल मत समझना कि अरे सर ये तो बहुत आसान है, ये तो हमें आता है। इनमें भी चीजें आपको बच्चों डीप में जो है वो सीखने को मिलेंगी, बहुत सारी चीजें आपको नई भी सीखने को मिलेंगी। तो चलिए बात करते हैं भाई, सबसे पहले अगर हम नंबर्स की बात करें, नंबर्स की दुनिया की बात करें, तो जो सबसे बड़ा जो आ, होता है that is complex number आपके पास में सबसे पहले आते हैं, ठीक है, कॉम्प्लेक्स नंबर। अब ये क्या होते हैं ये तो सारी हम बिल्कुल बातें करने वाले हैं। ये बेसिकली बच्चों इसको दो कैटेगरी में डिवाइड जो वो किया होता है, एक इमेजिनरी नंबर बोला जाता है, है ना, इसको मैं अभी आ, वैसे जनरली इसको I am से रिप्रेजेंट करते हैं ना। मेन तो चीज है कि आपको समझ में आना चाहिए कि भाई क्या लिखा हुआ, तो एक इमेजिनरी नंबर होता है और दूसरी एक रियल दुनिया होती है, एक रियल दुनिया होती है तो इसको रियल नंबर्स बोलते हैं। ये थोड़ा सा एक अलग ही वर्ल्ड होता है कॉम्प्लेक्स नंबर्स का, इमेजिनरी नंबर्स का। बहुत इंटरेस्टिंग दुनिया है ये भी, इसके बारे में भी डिटेल में आपके पास में बच्चों चैप्टर जो वो आएगा। उसके बाद में बच्चों अगर हम बात करें ये जो रियल नंबर्स होते हैं ना, ये आपको पता होगा कि ये दो टाइप के नंबर्स होते हैं। एक आपके पास में यहां पे रैशनल नंबर्स आ जाते हैं और दूसरे जो है वो आपके पास में यहां पे इरेशनल नंबर्स आ जाते हैं। इसके बाद में अगर थोड़ा सा और आगे की दुनिया में चलें तो यहां पे ये जो बच्चों आपके पास में रैशनल नंबर्स हैं, इसके अंदर भी आपके पास में क्या होते हैं, एक इंटीजर्स आते हैं और एक नॉन इंटीजर्स बेसिकली आपके पास आते हैं। तो इसमें भी अगर हम बात करें इंटीजर्स और एक हम ऐसा बोल देते हैं नॉन इंटीजर्स। उसके बाद में अगर हम बच्चों बात करें तो यहां पे इंटीजर्स जो है वो भी आगे अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड हो जाते हैं। जैसे हम बोलते हैं कि पॉजिटिव इंटीजर्स, नेगेटिव इंटीजर्स और एक नॉन पॉजिटिव और नॉन नेगेटिव नाम की भी एक टर्म होती है। ये सब क्या होते हैं अब इनके बारे में बच्चों हम डिटेल में जो वो एक एक के बारे में समझने वाले हैं, क्योंकि यहां पे देखो जो रैशनल नंबर्स है उसके अंदर एक नेचुरल नंबर, होल नंबर्स, इस टाइप की बातें जो है वो आपने सुनी होंगी बचपन में। तो चलिए उन्हीं से हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट आपके पास में है नेचुरल नंबर्स।
अब देखो यहां पे आपको क्या-क्या चीजें सीखनी है। एक तो ऑब्वियस सी बात है कि किसी भी टाइप का जो नंबर है वो क्या होता है ये आपको सीखना है। दूसरा, उस नंबर को किस सिंबल से डिनोट किया जाता है, क्योंकि मैथ्स में ज्यादातर बातें हम जैसे जो ये सब कुछ लैंग्वेज में लिखा हुआ है, जो अंग्रेजी में जो बातें लिखी हुई होती है, उनको हम यहां पे मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करने की ट्राई जो वो करेंगे। और मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करने का यार जो मतलब होता है वो बेसिकली क्या होता है कि यहां पे नंबर्स के बारे में, उनके सिंबल्स, ये सारी चीजें जो हम सीखने वाले हैं। तो चलिए, जो पहला नेचुरल नंबर्स है, नेचुरल नंबर्स में हमने बोला कि भाई ये बेसिक काउंटिंग बेसिक काउंटिंग होती है। सबसे पहली बात है कि आ, इसकी जो मतलब इसकी जरूरत बेसिकली क्यों पड़ी। अगर मान लो आपसे जैसे कोई पूछा जाता है कि तेरे पास में कितने पेन है, क्या है, तो वो काउंटिंग करके बताता है। तो बेसिकली जो काउंटिंग है उसी को नेचुरल नंबर्स जो बच्चों बोला जाता है, और नेचुरल नंबर्स जो है उनको कैपिटल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है। नेचुरल नंबर को कैपिटल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है, और इसमें कौन-कौन से नंबर्स आते हैं बेसिकली 1 2 3 4 5, ये जो बेसिक काउंटिंग आपके पास में, और ये नंबर्स कहां तक चलते जाते हैं, इनफाइनाइट तक चलते जाते हैं। तो ये बच्चों सबसे पहली चीज हो गई आपके पास में नेचुरल नंबर्स, जिसको कैपिटल एन से हम रिप्रेजेंट करते हैं। सेकंड आती है बच्चों होल नंबर। होल नंबर में कुछ नहीं है, एक छोटा सा चेंज आ जाता है कि जो काउंटिंग है उसके अंदर एक एलिमेंट, एक डिजिट और ऐड हो जाती है, और इसको बच्चों हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल डब्ल्यू से, और जो एक एक्स्ट्रा डिजिट जो यहां पे ऐड होगी वो होती है 0, 0 1 2 3 4, यानी ये सारे के सारे जो नंबर्स हैं बच्चों वो किसमें काउंट होंगे आपके होल नंबर्स में। यानी अगर हम मोटा मोटी बात करें, अगर मैं आपको एक स्टेटमेंट बोलूं, जरा इस स्टेटमेंट के बारे में सोचना और खुद से आंसर इसके पूछो। अगर मैं सबसे पहले आपको बोलूं क्या all natural numbers are whole numbers, ये स्टेटमेंट नंबर 1 है। स्टेटमेंट, स्टेटमेंट नंबर 1 क्या है? All natural numbers are whole numbers. Statement number 2, all whole numbers are natural numbers. इन दोनों स्टेटमेंट को अपने माइंड में प्रोसेस कीजिए और सोचिए कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो वो ट्रू है। तो क्या मैं ऐसा बोलूंगा कि स्टेटमेंट 1 जो है वो ट्रू है, स्टेटमेंट 2 जो है वो फॉल्स है, क्योंकि सारे के सारे जो नेचुरल नंबर्स है वो तो यहां पे होल नंबर्स में आ रहे हैं, लेकिन क्या जो होल नंबर्स है वो सारे नेचुरल नंबर्स में आ रहे हैं क्या? नहीं आ रहे। यहां पे जो जीरो है बच्चों वो जीरो जो है यहां पे काउंट नहीं हो रहा। तो इसका मतलब हम बोलेंगे कि भाई नेचुरल नंबर जो वो सारे होल नंबर्स होते हैं, बट होल नंबर्स जो वो नेचुरल नंबर्स नहीं होते। I hope इतनी चीज आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुई होगी। तो ये चीज जो है वो बच्चों आप खटखट से नोट कर लीजिए। सिंपल लिखिए नेचुरल नंबर्स कैपिटल एन से रिप्रेजेंट 1 2 3 4 5 6, ये होल नंबर्स कैपिटल डब्ल्यू से रिप्रेजेंट एंड जीरो जो है वो इसके अंदर एडिशनल आ जाता है। चलिए उसके बाद में अगर हम बच्चों बात करें इंटीजर्स की, तो ये जो इंटीजर्स है इनको सबसे पहले तो अगर हम इनके सिंबल की बात कर लें तो इसको बच्चों कई जगह कैपिटल I से रिप्रेजेंट किया होता है, कई बार कैपिटल जेड जो है उससे भी इसको रिप्रेजेंट किया जाता है।
अब यहां पे एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, जब आप थोड़े से और बड़े हो जाओगे, जब हमने आ, बात की थी कि कॉम्प्लेक्स नंबर वाली दुनिया में जब हम चलेंगे, जो इमेजिनरी दुनिया जिसको माना जाता है, तो वहां पे हम देखेंगे कि जो कॉम्प्लेक्स नंबर है उसको भी जेड से ही रिप्रेजेंट किया जाता है। और कई बार वो जेड अपने को समझ में नहीं आता, क्योंकि सिंपली लिखा होता है जेड, हमने देखा होता है कि भाई इंटीजर जो वो भी जेड से था, अब कॉम्प्लेक्स नंबर जो वो भी जेड से, तो डिफरेंस क्या है? तो यार वहां पे मैं आपको पहले से बता देता हूं कि जो कॉम्प्लेक्स नंबर होगा ना, जो कॉम्प्लेक्स नंबर होगा उसको जेड से रिप्रेजेंट किया होता है, बट वो जेड के बीच में ऐसे थोड़ा सा कट सा लगा हुआ होता है, ठीक है। तो ये आप दोनों में डिफरेंस देखोगे कि इंटीजर्स जो है उनको कैपिटल जेड और यहां पे जो जेड है वो थोड़ा सा कटा हुआ सा आपको जो वो नजर आएगा। तो ये बेसिकली कॉम्प्लेक्स नंबर को रिप्रेजेंट किया जाता है। इसकी कहानी हम थोड़ा आगे भी पढ़ेंगे कि होते क्या हैं। चलिए, तो इंटीजर्स की हम बात कर रहे थे, तो हमने सबसे पहले बोला कि भाई इसको आई या जेड से हम रिप्रेजेंट करते हैं और इसके अंदर एलिमेंट्स कौन से आते हैं? इसके अंदर एलिमेंट्स आते हैं बच्चों जीरो वन टू थ्री, ये सारे होल नंबर्स तो थे ही थे, इसके अलावा इधर भी चलता जाता है, ये इधर भी चलता जाता है बच्चों, इधर माइनस इंफिनिटी तक जाएगा, इधर प्लस इंफिनिटी तक जाएगा। तो ये सारे के सारे जो नंबर्स होंगे वो नंबर्स आपके पास में बच्चों किसमें आ रहे होंगे? इंटीजर्स में आ रहे होंगे। अब इंटीजर्स में देखो थोड़ी सी खास बात क्या होती है कि यहां पे, यहां पे इंटीजर्स को आगे और भी दो तीन टर्म में डिवाइड किया हुआ होता है और ये पूरी मैथ्स में ये टर्म्स लगातार चलने वाली हैं। इन टर्म्स के बारे में बच्चों कोई कंफ्यूजन आपको नहीं रहना चाहिए, इसलिए मैं तीनों टर्म आपके सामने लिख देता हूं, ध्यान से समझ लो। एक टर्म आती है आपके पास में पॉजिटिव इंटीजर्स, पॉजिटिव इंटीजर्स, ध्यान से समझना बच्चों मेरी बात को, पॉजिटिव इंटीजर्स। इसके बाद में एक टर्म बच्चों आपके पास में आती है नेगेटिव इंटीजर्स, नेगेटिव इंटीजर्स। उसके बाद में बच्चों आपके पास में एक टर्म आती है non negative integers, non negative integers. इसके बाद में एक और टर्म बच्चों आपके पास में आती है non positive integers, non positive integers. अब एक बार वीडियो को जरा बच्चों पॉज करके आप खुद से ये लिखने की ट्राई कीजिए कि पॉजिटिव इंटीजर्स कौन से होंगे, नेगेटिव इंटीजर्स कौन से होंगे, नॉन नेगेटिव इंटीजर्स कौन से होंगे और नॉन पॉजिटिव इंटीजर्स वो कौन से होंगे। वैसे तो ये थोड़ा सा नाम से भी आपको समझ में आ रहा होगा। पॉजिटिव इंटीजर्स का मतलब इंटीजर्स की पूरी महफिल थी, इंटीजर्स की पूरी महफिल थी, ये इंटीजर्स थे सारे। इसमें हमने आवाज लगाई कि भाई पॉजिटिव वाले सारे आ जाओ, तो पॉजिटिव वाले कौन कौन उठ के आएंगे? वन आ जाएगा, टू आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, ये सारे इंटीजर्स बच्चों पॉजिटिव। फिर हमने आवाज लगाई कि भाई नेगेटिव वाले सारे उठ के आ जाओ, तो नेगेटिव में बोला हमने minus one, minus two, minus three, minus four, ये सारे जो वो नेगेटिव इंटीजर्स है।
ये जो दोनों टर्म्स है इनमें कोई खास कंफ्यूजन नहीं होता है। पॉजिटिव में सारे प्लस वाले उठा लेंगे, नेगेटिव और प्लस वालों का इनका मतलब क्या है आप देख पा रहे हो? ये, ये नंबर्स आपके कहीं ना कहीं देखे हुए लग रहे हैं क्या? यस, ये कौन से नंबर्स होते थे? ये नेचुरल नंबर्स होते थे। यानी अब देखो सवाल अपने आप बनता जाता है कि क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं all positive integers are natural numbers? Yes. All natural numbers are positive integers? Yes. ये दोनों बातें जो वो सेम है। इसको, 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 इसको हम कैपिटल एन भी बोल सकते हैं। अगर कहीं पे पॉजिटिव इंटीजर्स बच्चों बोला हुआ होता है तो उसको एक सिंबल होता है, इंटीजर को हम आई से रिप्रेजेंट करते हैं, उसके ऊपर अगर हम प्लस लगा देंगे तो हम ऐसा बोलेंगे कि ये पॉजिटिव इंटीजर्स है। सिमिलर वे में नेगेटिव इंटीजर्स को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? आई इंटीजर और ऊपर नेगेटिव लगा दिया तो इसका मतलब ये नेगेटिव इंटीजर्स की यहां पे बात कर रहा है। ये दो टर्म आपको I hope समझ में आई होंगी। चलिए अगली थर्ड टर्म के बारे में बात करते हैं, नॉन नेगेटिव इंटीजर्स। अब भाई नॉन नेगेटिव इंटीजर्स को अगर हम बुलाएंगे तो इसमें कौन आएगा? Non negative, non negative, non negative term को माइंड में सेट करो। नॉन नेगेटिव का मतलब नेगेटिव नहीं होना चाहिए, बस इसकी इतनी कंडीशन है कि नेगेटिव नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहले कौन आएगा उठ के भागा भागा? ये इंटीजर्स थे, हमने इसमें से नॉन नेगेटिव को बुलाया, सबसे पहले जीरो आएगा। जीरो बोलेगा मैं तो नेगेटिव नहीं हूं, तो हमने उसी को तो बुलाया है जो नेगेटिव नहीं है, बाकी चाहे कुछ भी है, तो नेगेटिव नहीं है तो इसका मतलब जीरो वन टू थ्री ये सारे के सारे नॉन नेगेटिव इंटीजर्स है। नॉन पॉजिटिव जीरो बोलेगा, नॉन पॉजिटिव का मतलब क्या है? जो पॉजिटिव नहीं होना चाहिए। जीरो बोलेगा मैं तो पॉजिटिव भी नहीं हूं, तो हम बोलेंगे चल भाई तेरे को इस वाले में भी काउंट कर लेते हैं। तो ये देखो zero minus one minus two minus three, ये सारे आपके पास में कैसे इंटीजर्स होंगे? नॉन पॉजिटिव बच्चों यहां पे इंटीजर्स आ रहे होंगे। तो ये दोनों टर्म जो वो सेट कर लीजिए, मैथ्स में लगातार यूज में आती रहेंगी। नॉन नेगेटिव का मतलब बस नेगेटिव नहीं होना चाहिए, जीरो को उसमें काउंट करेंगे। नॉन पॉजिटिव का मतलब बस पॉजिटिव नहीं होना चाहिए और जीरो को उसमें भी काउंट करेंगे, क्योंकि जीरो जो है उसको बेसिकली बेटा हम ना ही पॉजिटिव इंटीजर बोलते हैं और ना ही इसको हम नेगेटिव इंटीजर्स बोलते हैं। तो ये बच्चों एक इंटीजर्स की दुनिया हो गई जिसमें हमने आपको बताया कि भाई आई और कैपिटल I और कैपिटल जेड जो है उससे इसको रिप्रेजेंट किया जा सकता है। क्लियर? I hope यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आसान आसान सी बातें हैं। चलिए अब थोड़ी सी इंटरेस्टिंग कहानियां अब स्टार्ट करते हैं जिसमें थोड़ा सा आपका दिमाग लगना जो है वो स्टार्ट होगा। रैशनल नंबर्स की बात हम बच्चों कर रहे हैं यहां पे। रैशनल नंबर सबसे पहले अगर हम इसके सिंबल की बात कर ले तो इसको कैपिटल क्यू से रिप्रेजेंट किया जाता है, ये आपको पता होगा। अब यहां पे क्या बोला गया है, इसको डेफिनेशन को एक बार पढ़ लेते हैं, क्योंकि बचपन में आपने यही डेफिनेशन जो पढ़ी हुई होती है। All the numbers that can be represent in the form of p by q, where p and q are integers and q is not equals to zero are rational numbers.
अब इसी बात को मैं मैथमेटिक्स में कैसे लिखूंगा, मैथ्स में कैसे लिखूंगा, ये देख लो एक बार के लिए, थोड़ा सा इसको समझना कि Q का मतलब क्या हो गया, रेशनल नंबर्स। अब मैं बोल रहा हूं कि रेशनल नंबर्स कौन से हैं, रेशनल नंबर्स वो नंबर्स हैं जिनको हम P by Q की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और यहां पे P and Q जो है वो क्या है, इंटीजर्स हैं। ये एक सिंबल आप देख रहे होंगे, ये सिंबल है बेटा बिलोंग्स टू। ये सिंबल किसका है, बिलोंग्स टू। बिलोंग्स टू का मतलब क्या होता है, आपने देखा होगा ना, बिलोंग्स का मतलब क्या होता है, जैसे कोई पर्सन है वो कहां से बिलोंग कर रहा है, उसकी फैमिली क्या है, तो बस वैसे ही मैथ्स में की जो फैमिली है उसके अंदर बिलोंग्स को एक सिंबल दे दिया जाता है। ये वाला सिंबल बच्चों बिलोंग्स टू का साइन होता है। इसका मतलब, सॉरी यहां पे ऐसा, ऐसा सिंबल, तो इसका मतलब होता है कि ये इस फैमिली से है, ये इस प्रजाति से है, ये P और Q कौन से वाले परिवार से है, ये इंटीजर्स वाले परिवार से है। इंटीजर्स का जैसे ही नाम लेते हैं तो आपके माइंड में तुरंत आ जाता है 0 1 2 3 माइनस 1 2 माइनस 3, ये सारी चीजें। अच्छा, इसके अलावा एक बात और बोली जाती है कि भाई Q जो है वो नॉट इक्वल्स टू जीरो होना चाहिए, क्योंकि अगर इस फॉर्म में लिखा है और डिनोमिनेटर वाला नंबर जीरो हो जाएगा तो वो तो डिफाइन नहीं होगा ना। तो इसीलिए ये मैंने मैथ्स में जो इतनी लंबी चौड़ी कहानी लिखी थी, मैथ्स में इसको इतना सा लिख दिया जाता है। Q का मतलब रेशनल नंबर है, P by Q का मतलब यहां पे P और Q integer इस फॉर्म में लिखा होना चाहिए, और Q जो है वो बच्चों यहां पे नॉट इक्वल्स टू जीरो होना चाहिए। ठीक है सर, इतनी बात जो वो हमें समझ में आती है, इस बात को हम समझ गए कि भाई P by Q की फॉर्म में ये लिखा हुआ होता है और ये सारी की सारी कहानियां जो होती है। अब चलिए कुछ इंटरेस्टिंग सी बातें हम यहां पे करते हैं। जब एट्थ क्लास तक हम यही चीजें पढ़ते हैं, एट्थ क्लास तक बिल्कुल रैशनल नंबर की यही डेफिनेशन जो वो अपने माइंड में अच्छे से सेट की हुई होती है। अब यहां पे हम थोड़ा सा कुछ और चीजों के बारे में चर्चा करेंगे, उनके नाम जो वो आपने सुने हुए होंगे। तो इसी डेफिनेशन जो है जो रैशनल नंबर की, इसको थोड़ा सा मैं और एक्सटेंड करके बच्चों आपको बताने की कोशिश करता हूं। देखिए जरा, अगर मान लो कि जैसे अब यहां पे हमने बोल दिया कि भाई P by Q form में जो लिखा हुआ होना चाहिए। चलिए अगर मान लो हम कुछ एग्जांपल्स की एक बार के लिए बात कर ले थोड़ी देर के लिए, तो मैंने ऐसे ही कुछ बोल दिया कि भाई यहां पे मान लो कि मैंने फाइव बाई टू ले लिया एक नंबर, एक नंबर मैंने क्या ले लिया बच्चों, फाइव बाई टू ले लिया, मैंने फाइव बाई टू ले लिया, ठीक है भाई। आ, और कुछ एक नंबर जो वो हम ले लेते हैं, जैसे कि हम वन बाई थ्री एक नंबर ले लेते हैं, वन बाई थ्री ले लेते हैं, और एक इसी को उल्टा अगर मान लो हम कर दे तो थ्री अपॉन वन ले लेते हैं, ठीक है। ये मैंने नंबर जो कुछ नंबर्स ले लिए। अब मैंने देखा कि यहां पे ये दोनों नंबर p by Q की फॉर्म में लिखे हुए, अगर मान लो मैं इसको सिंप्लीफाई करके लिख दूं तो ये यहां पे बेसिकली 2.5 लिखा हुआ है। ये यहां पे अगर मान लो मैं लिख दूं इसको तो ये three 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 three, ये ऐसे चलता रहता है। इसको अगर मैं लिखूं तो ये 3.0 लिखा हुआ है। इतनी बात समझ में आती? क्योंकि यहां पे बच्चों हम एक स्पेशल नंबर की चर्चा करने वाले हैं और वो नंबर मैं आपके सामने लिख देता हूं एक बार, 22/7। क्या आपको इस 22/7 के बारे में पता है ये कितना होता है? 22/7 ये होता है बच्चों 3.142857 और ये आगे dash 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 का मतलब क्या है कि ये नंबर जो है वो ऐसे चलता रहता है। इस नंबर के बारे में एक बड़ा एक खास नंबर है, एक बहुत स्पेशल नंबर है, इसके बारे में हम अभी चर्चा करेंगे। पहले एक बार यहां पे थोड़ा सा देख लेते हैं। तो यहां पे मैंने आपके सामने तीन टाइप के नंबर लिखे। तीन टाइप के नंबर में क्या हो रहा था बेटा, जैसे एक नंबर जो था इसके अंदर ऐसा था कि जो डेसिमल है उसके बाद में कोई भी डिजिट नहीं है। यहां पे एक नंबर ऐसा था जिसमें डेसिमल के बाद में डिजिट है और वो डिजिट बस वहीं पे खत्म हो चुकी है, यानी डिजिट जो वो टर्मिनेट हो चुकी है। यहां पे मैंने एक और नंबर लिखा जिसके अंदर डिजिट जो चलती जा रही चलती जा रही है, कभी खत्म नहीं होंगी, लेकिन ये डिजिट्स जो है वो रिपीटेटिंग डिजिट्स हैं। तो यहां पे देखना जरा, यहां पे देखना, मैं एक काम की बात लिख रहा हूं, एक बहुत ही सुंदर सा नोट मैं यहां पे लिख रहा हूं रैशनल नंबर्स को लेते। अच्छा, ये यहां पे तीन नंबर की बात की, ये जो नंबर है इस नंबर पे भी आते हैं, इस नंबर की डिजिट्स वो कभी रिपीट ही नहीं होती हैं। आप कैलकुलेटर में जब 22/7 करके देखोगे तो आप देखोगे कि यार यहां पे कोई डिजिट, डिजिट जो रिपीट नहीं हो रही है, रेंडमली डिजिट्स जो वो अपीयर आपके पास में होती जा रही है, होती जा रही है, होती ही जा रही है। तो इस नंबर को हम रैशनल बोले या इरेशनल बोले, इसके मुद्दे पे हम बेसिकली बात कर रहे हैं, इसी के लिए सारा माहौल जो बच्चों बनाया जा रहा है। तो मैं यहां पे एक बहुत ही काम की बात लिखता हूं, ध्यान से समझना मेरी बात को। मैं ऐसा बोल रहा हूं, आफ्टर डेसिमल, डेसिमल के बाद की बातें चल रही हैं, डेसिमल के बाद की बातें बोल रही है, डेसिमल के बाद वाला बात, after decimal if digits, if digits are terminating, या मैं ऐसा लिख देता हूं पहले, digits are repeating, digits are repeating और terminating, digits are repeating or terminating, then number is called, then number is called rational. ये नोट लिख लेना बच्चों मेरे साथ साथ, ये बहुत काम का नोट है। क्या बोला मैंने यहां पे कि मैं एक दूसरी डेफिनेशन पी बाई क्यू वाली तो ठीक थी, एक बात मैंने और बोल दी कि अगर डेसिमल के बाद में डिजिट्स आपकी या तो रिपीट हो जा रही हैं या फिर टर्मिनेट यानी खत्म हो जा रही हैं, तो वो रैशनल नंबर है। अब यहीं पे इसी का दूसरा बोल दूं, इरेशनल का दूसरा, सॉरी रैशनल का दूसरा क्या होता है, इरेशनल, जिसको हम क्यू डैश से रिप्रेजेंट करते हैं। ये बच्चों आपके पास में रैशनल है, ये आपके पास में रैशनल है, और ये क्यू डैश जो है वो क्या होगा, इरेशनल। ये सिंबल्स बच्चों आपको ध्यान रखने हैं, ये सिंबल जो आपको ध्यान रखने हैं। तो मैं देखो यहां पे क्या बोल रहा हूं, if digits, if digits are, ये आपने एक टर्म सुनी होगी ना बचपन में, अरे बोलो भाई सुनिए कि नहीं, ये वाली टर्म सुनिए क्या, एनआरएनटी? अरे बोलो, समझदार बच्चे समझ गए, समझदार बच्चे समझ गए। क्या मतलब है, नॉन रिपीटेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग। अगर डेसिमल के बाद, अगेन मैं यहां पे ये जो बात कर रहा हूं वो किसकी बात कर रहा हूं, आफ्टर डेसिमल की बच्चों बात कर रहा हूं, आफ्टर डेसिमल की बात कर रहा हूं कि डेसिमल के बाद में अगर डिजिट्स आपके पास में नॉन रिपीटेटिंग है एंड नॉन टर्मिनेटिंग है, then, then number is irrational, then number is irrational, then number is irrational. इतनी बात समझ में आती है क्या? ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, इतनी बात समझ में आती है कि डेसिमल के बाद में अगर डिजिट्स आपके पास में या तो रिपीट हो रही हैं या फिर खत्म हो चुकी है, टर्मिनेट हो चुकी हैं, तो वो नंबर रैशनल होगा। अगर नहीं हुई है तो वो इरेशनल होगा। अच्छा ठीक है सर, ये बात हमें समझ में आती है। अगर समझ में आती है तो ये बता दो कि ये क्या है, ये आपके पास में रैशनल है। ये रैशनल क्यों है? क्योंकि डिजिट्स यहां पे टर्मिनेट हो रही है डेसिमल के बाद में, खत्म। ये भी रैशनल है। ये रैशनल क्यों है? क्योंकि यहां पे डिजिट्स जो बच्चों रिपीट हो रही हैं, थ्री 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 ही चलता जा रहा है, तो ये भी रैशनल है। ये भी रैशनल है, क्यों? क्योंकि यहां पे डेसिमल के बाद में डिजिट्स जो है वो टर्मिनेट हो चुकी हैं। ओके, तो क्या एक मेरे को आप छोटा सा एग्जांपल और बता दोगे क्या? अगर मान लो मैं कुछ एक छोटी छोटी सी बातें अगर आपसे पूछ लूं, अगर मान लो मैंने ऐसे बोल दिया 1.54 मैंने एक नंबर लिख दिया, फिर मैंने यहां पे एक 1.54 मैंने यहां पे 543 एक ऐसा सा नंबर लिख दिया, फिर एक नंबर मैंने यहां पे 1.5555 एक ऐसा सा नंबर जो लिख दिया। जरा एक बार खुद के दिमाग में तीनों नंबर्स के बारे में सोचो, खुद के दिमाग में इन तीनों नंबर्स के बारे में सोचो कि इन तीनों में से कौन सा नंबर रैशनल है, कौन सा नंबर इरेशनल है। तो यहां से अगर आप देख पाओ बेटा तो ये नंबर बता दो कैसा है, रैशनल है। क्यों रैशनल है? क्योंकि डेसिमल के बाद में डिजिट्स जो है वो टर्मिनेट हो चुकी हैं। अगली बात पहुंचते हैं, क्या ये कैसा नंबर है? ये सर क्यू डैश है, ये इरेशनल है। क्यों? क्योंकि यहां पे डैश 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 लगा है, इसका मतलब टर्म्स ना ही टर्मिनेट हुई है और ना ही रिपीट हो रही है, चलता जाएगा चलता जाएगा, इसलिए ये इरेशनल है। चलिए इसकी बात कर लेते हैं, ये रैशनल है। ये रैशनल क्यों है सर? टर्म्स यहां पे डेसिमल के बाद में डिजिट रिपीट हो रही है, टर्मिनेट नहीं हो रही है लेकिन रिपीट हो रही है, तो वो नंबर जो वो कैसा होगा, रैशनल नंबर होगा। अब एक चीज के बारे में सोचिए, अब आते हैं इस दुनिया के अंदर, तो यहाँ पे जो पहला दृश्य आपको जो नजर आ रहा है, जो पहला दृश्य आपको यहाँ से नजर आ रहा है वो ऐसा आ रहा होगा, वो ऐसा आ रहा होगा कि ये नंबर्स सर, ये नंबर्स जो हैं वो नॉन रिपीटेटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग है। तो ये जो 22/7 है इसको इरेशनल बोल देते हैं। अरे भाई अगर इसको इरेशनल बोल दिया तब तो ये इधर वाली डेफिनेशन गलत हो जाएगी जो हमने बोला था कि p by Q की फॉर्म में होना चाहिए, जहाँ पे p integer है q integer है, सारी बातें तो सेट हो रही हैं, फिर ये इरेशनल क्यों हो जाएगा? तो ये इरेशनल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? इसके मुद्दे पे मैं आ जाऊं, थोड़ी सी बातें, थोड़ी सी चर्चा और यहाँ पे कर लेते हैं। जैसे मैंने आपको यहाँ पे, मैंने यहाँ पे आपको एक चीज बता दी, I think वो आपने नोट कर ली होगी कि एक कि डेसिमल के बाद में अगर टर्म्स डिजिट्स आपके पास में रिपीटेटिंग है और टर्मिनेटिंग है तो वो नंबर जो वो रैशनल होगा। अब यहीं पे देखो मैं एक आपके पास में दूसरी बात और करता हूँ, मैं यहाँ पे ऐसा बोल रहा हूँ आपको Q and Q dash are alternate, are alternate to each other. बहुत खास बात है बच्चों, बहुत ही खास बात है। क्या बोला मैंने यहाँ पे कि एक रैशनल नंबर और एक इरेशनल नंबर एक दूसरे के अल्टरनेट होते हैं। इसका मतलब दुनिया में अगर आप कोई भी एक रैशनल नंबर उठाओगे, उसके तुरंत बाद वाला नंबर और उसके तुरंत पहले वाला नंबर जो वो हमेशा इरेशनल होगा। अगर आप दुनिया का कोई भी इरेशनल नंबर उठाते हो तो उसके तुरंत बाद वाला और तुरंत पहले वाला नंबर जो है वो एक रैशनल नंबर होता है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है। जैसे अगर मान लो कि मैं बहुत ही एक सिंपल शब्दों में अगर आपको समझाना चाहूँ तो अगर मान लो मैं ऐसे आपको बोल दूँ कि भाई आ, कोई एक नंबर मैंने आपको मान लो कि बोल दिया कि भाई फाइव से बड़ा नंबर बताओ। अब जो देखो जो समझदार आदमी नहीं है, जो थोड़ा सा भोला आदमी है बेचारा, थोड़ा शरीफ आदमी है, वो क्या बताएगा भाई फाइव से बड़ा नंबर, अच्छा वो बोल देगा sir five point zero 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 last में वन लगा दो, तो वो सबसे छोटा नंबर है। अब वही जो समझदार आदमी होगा वो क्या बोलेगा, सर जो आपने लास्ट में जहाँ पे वन लगाया ना, जहाँ पे भी उससे पहले एक जीरो और लगा दो, उससे और छोटा हो गया। तो समझदार आदमी तो इसकी परिभाषा क्या देगा, पाँच से, अगर ऐसा पूछा जाए पाँच से दस बड़ा नंबर क्या है, तो वो तो अपनी हार मान लेगा, बोल देगा भाई मेरे को नहीं पता। और ये हार मानने में एक्चुअल में समझदारी है, क्योंकि एक्चुअल में ही आप नहीं बता सकते कि इस नंबर से जस्ट बड़ा नंबर कौन सा है और किसी भी नंबर से जस्ट छोटा नंबर कौन सा है। इस मुद्दे पे बिल्कुल आप नहीं बता सकते। तो हम ट्वेंटी टू बाई सेवन पे आते हैं।
दो खास नंबर्स, दो खास नंबर्स के बारे में मैं यहां पे बात कर रहा हूं। अगेन मैं एक बार लिख देता हूं यहां पे इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर बच्चों मैं यहां पे लिख देता हूं। इरेशनल नंबर की जैसे हमने एक डेफिनेशन की बच्चों वहां पे बात की थी तो हमने बोला था, और यहां पे मैं एक बार फिर से आपको दिखा देता हूं यहां पे इरेशनल नंबर की जो हमने बात की थी कि numbers which can not be expressed in P by Q form, ये जो नंबर्स है वो सारे इरेशनल नंबर्स होते हैं। अब यहीं पे जो हमने दूसरी डेफिनेशन लिखी थी वो मैं एक बार आपको फिर से रिपीट कर देता हूं, और मैं यहां पे ऐसा बोल देता हूं बच्चों, आफ्टर डेसिमल, आफ्टर डेसिमल के बच्चों हम यहां पे बात कर रहे हैं, if after decimal if digits are non repeating, non terminating, then number is called, then number is called irrational number. साथ साथ में लिखते जाना, number is called irrational number. अच्छा, इसको किससे रिप्रेजेंट किया हमने? क्यू डैश से। अगर हम इसके एग्जांपल्स की बात कर ले तो जैसे अगर मैं सिंपल भाषा में आपको बोलूं तो भाई जो ये अंडर रूट वगैरह लगे होते हैं ना, under root two, under root three, ये इस तरीके के जो नंबर्स है ना, ये आपके पास में कैसे नंबर्स होते हैं? इरेशनल नंबर्स होते हैं। चलिए अब मैथ्स में, अब जो आपके iit jee की मैथ्स है उसमें दो स्पेशल इरेशनल नंबर्स की बातें होती हैं, जिनमें एक को पाई लिखा होता है, एक को ई लिखा होता है। पाई आपने बचपन में सबको पता है पाई क्या होता है, यहां पे ई जो उसको बच्चों नेपियर्स कांस्टेंट जो बेसिकली बोला जाता है। अब इसके बारे में आपको क्या पता रखना, आपको इसका बारे में बस इतना पता रखना कि इसकी वैल्यू जो वो अप्रोक्सीमेट वैल्यू इसकी 2.71 होती है। अगेन ये इरेशनल नंबर है, इसका मतलब डेसिमल के बाद में इसकी डिजिट्स बहुत सारी आएंगी, लेकिन मैथ्स में कैलकुलेशन के लिए हम उसको 2.71 जो वो बोल देते हैं। अब ये एग्जैक्टली क्या होता है क्या नहीं होता है इसके बारे में तो पूरी मैथ्स में लगातार ही iit jee में चर्चा जो वो बच्चों अपनी चलती रहेगी। अभी के लिए आपको सिंपल याद ये रखना है कि पाई और ई जो वो दो इरेशनल नंबर होते हैं, जिसमें ई जो वो नेपियर्स कांस्टेंट होता है। चलिए अब इसके बारे में बात कर लेते हैं, अब इसके बारे में बात कर लेते हैं पाई के बारे में। पाई के लिए अगर आपको कैलकुलेशन चाहिए होगी तो जैसे अभी मैंने आपको बताया था 3.142857 इस तरीके की जो हमने बात बोली थी, तो यहां पे भी आप ऐसा सोचिए यहां पे 3.14 जो वो इतना ही आपको काम में लिया जाता है। ओके, अच्छा ये देखो पाई जो है ना, पाई बेसिकली आपको एक पता भी होगा कि पाई डे भी मनाया जाता है। पाई डे देखो इसके बारे में बड़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है ना। पहले एक आ, कोई तो साइंटिस्ट होते थे, आ, नाम मेरे को एक्चुअल में ध्यान नहीं आ रहा, उनके आ, उन्होंने बेसिकली ये पाई डे जो है वो जो सजेस्ट किया था। और ये कब होता है ये भी मैं अगर आपको थोड़ा सा बताऊं तो ये थर्टींथ मार्च को आता है, थर्टींथ मार्च को। देख रहे हो थोड़ा थोड़ा आपका यहाँ पे जो जीके है वो भी बढ़ाया जा रहा है, वो भी यहाँ पे जीके बढ़ाया जा रहा है। अब थर्टीन मार्च के पीछे का क्या लॉजिक है? मार्च देखो, सॉरी फोर्टीन मार्च, फोर्टीन मार्च, फोर्टीन मार्च, इसके पीछे का क्या लॉजिक है? क्योंकि आपको पता होगा कि डेट को लिखने के दो तरीके होते हैं, पहले मंथ लिखा होता है फिर डेट, या फिर कई बार डेट और मंथ भी आता है। तो यहाँ पे जैसे मार्च की हम बात करें तो मार्च थ्री होता है और यहाँ पे ये ऐसे इसको लिखा जाता है, थ्री और फोर्टीन का मतलब क्या? फोर्टीन मार्च। तो इसने जो साइंटिस्ट था उसने ऑब्जर्व किया कि अच्छा भाई पाई जो है उसकी भी वैल्यू ऐसी होती है, ये भी ऐसी है, तो इसको पाई डे जो वो नाम दे दिया गया। अब ये नंबर जो ना बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा नंबर होता है। अब इसको आपने देखा होगा कि ट्वेंटी टू बाई सेवन को हम पाई लिखते हैं, बट यहां पे बच्चों ध्यान देना कि ट्वेंटी टू बाई सेवन एक्चुअल में पाई नहीं होता है, पाई नहीं होता है। iit jee में, जेई एडवांस की बात कर रहा हूं मैं सीधी, जेई एडवांस में एक बार बच्चों एक सवाल पूछा गया था जिसमें उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर जो है वो ट्वेंटी टू बाई सेवन आ रहा था, ट्वेंटी टू बाई सेवन। और आपको पता होगा कि जो जेई एडवांस है ना उसमें जो क्वेश्चंस आते हैं उनके आंसर्स वन और मोर देन करेक्ट होते हैं, यानी एक से ज्यादा भी सही हो सकते हैं। तो उसको सोल्व करने पे आंसर बाईस बट्टे सात आ रहा था और उसमें एक ऑप्शन पाई भी था। अब जो भोले बच्चे हैं उन्होंने उसका आंसर पाई भी टिक कर दिया, बोले बाईस बट्टे सात तो भाई पूरी हम बचपन से करते आ रहे हैं, बाईस बट्टे सात is pi. तो ये जिन्होंने किया था उसका गलत हो गया, सिर्फ उसका बाईस बट्टे सात ही लिखना था। ये बेटा हम पाई की कैलकुलेशन के लिए, कैलकुलेशंस को आसान बनाने के लिए पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन use कर लेते हैं, जबकि एक्चुअल में जो ट्वेंटी टू बाई सेवन है बहुत खतरनाक भयानक नंबर होता है। ये ऐसा नंबर है, ये पहली बार ऐसा नंबर देखने को मिला था जिसकी डिजिट जो वो डेसिमल के बाद में रिपीट कर ही नहीं रही थी, कर ही नहीं रही थी। अगेन एक मैथमेटिशियन थे, उन्होंने इसकी कैलकुलेशन जब की थी ना तो मतलब कई कई दूर दूर तक वो चले गए थे। मतलब आपको पता है कि भाई पहले कैलकुलेटर ये सब तो नहीं होते थे, तो वो लिख लिख के करते थे, तो लिख लिख के वो ऐसा मान लो आदमी परेशान ही हो गया था, उसने फाइनली बोल दिया था भाई ये रिपीट जो वो नहीं होने वाली। तो यहां पे अब बाईस बट्टे सात के रिपीट नहीं हो रही हैं, तो क्या मैं इसको इरेशनल बोल दूं? नहीं, इसको इरेशनल नहीं बोलेंगे। इसके बारे में बहुत इंटरेस्टिंग सी बात है कि पाई बाईस बट्टे सात के या ट्वेंटी टू बाई सेवन के एग्जैक्टली इक्वल नहीं होता, बट अप्रोक्सीमेटली हम ऐसा बोल सकते हैं कि उसके इक्वल होता है। यानी कि अप्रोक्सीमेटली का मतलब आप समझ रहे हो, जो यहां पे मैंने ये वाली लाइन लिखी है ना, इसका मतलब यहां पे फाइनली आ चुका है। यानी हम क्या बोलेंगे, pi and twenty two by seven are alternate to each other और are next to each other, ऐसा भी हम इसको बोल सकते हैं। यानी कि सॉरी, तो यहां पे हमने क्या बोल दिया कि भाई पाई जो वो तो इरेशनल नंबर है और ट्वेंटी टू बाई सेवन जो है वो पाई के जस्ट बाद वाला नंबर है। और यहां पे हमने यही तो बोला कि एक इरेशनल नंबर है के जस्ट बाद या जस्ट पहले वाला जो नंबर है वो एक रैशनल नंबर होता है, और रैशनल नंबर के एक जस्ट बाद और पहले वाला जो है वो इरेशनल नंबर होता है। तो यहां पे भी बच्चों यही सेम चीज है कि पाई जो वो एक इरेशनल नंबर है और उसके जस्ट पास वाला नंबर ट्वेंटी टू बाई सेवन है। इसलिए हमारा फाइनल कंक्लूजन क्या है कि twenty two by seven is a rational number but pi is an irrational number.
क्लियर? I hope कि यहां तक बातें बच्चों आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी कि यहां पे क्या-क्या जो है वो रैशनल नंबर होता है और क्या इरेशनल नंबर होता है। ये यहां पे नंबर थ्योरी में सबसे इंटरेस्टिंग वाला जो पार्ट था वो ये था। अब हम आगे बढ़ते हैं, यहां तक आपने I hope note कर भी लिया है ना, नहीं किया तो एक बार वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके ये नोट जो बच्चों आप कर लीजिएगा। इसके बाद हम आगे वाली कहानी पे बढ़ते हैं। तो देखिए जरा एक बात सोचना, अब ये जो मोटा मोटी जो बात की हमने रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर्स के बारे में, इनके बारे में कुछ छोटी छोटी बातें जो हम लिख लेते हैं। जैसे कि अगर मान लो मैं आपको ऐसा बोलूं कि भाई एक रैशनल नंबर है, उसको एक रैशनल नंबर में इरेशनल, सॉरी पहले रैशनल की हम बात कर लेते हैं कि अगर एक रैशनल नंबर में एक रैशनल नंबर को आप ऐड करते हो या फिर सब्ट्रैक्ट करते हो, या फिर मैं ऐसा बोल दूं कि आप उसको चाहे मल्टीप्लाई करते हो, तो यहां से हमेशा बच्चों आपके पास में क्या आएगा, एक रैशनल नंबर जो वो आने वाला है। यस और नो? बहुत ही आसान सी बात है। दूसरी बात, अगर मान लो मैं ऐसा बोल दूं कि एक रैशनल नंबर को एक रैशनल नंबर से अगर आप डिवाइड करते हो, अगर एक रैशनल नंबर को रैशनल से डिवाइड करते हो और यहां पे इसको मैं Q1 और Q2 बोल देता हूं तो ये भी एक रैशनल आएगा। जबकि हम ऐसा बोलते हैं कि Q2 जो वो ऑब्वियस सी बात है कि not equals to क्या होना चाहिए बच्चों, जीरो होना चाहिए। चलिए अगली बात, अगर मान लो हम एक ऐसी कर दें कि एक रैशनल नंबर है, उसके अंदर अगर एक इरेशनल नंबर को ऐड या सब्ट्रैक्ट या मल्टीप्लाई कर दे तो यहां से बच्चों क्या आएगा, एक इरेशनल नंबर आएगा। आसानी से बात समझ सकते हो सर, रैशनल नंबर मान लो आपने ले लिया भाई थ्री बाई टू ले लिया, एक इरेशनल नंबर रूट टू ले लिया, तो ओवरऑल ये नंबर जो है वो कैसा आएगा आपके पास में, वो भाई बहुत ही आसान सी बात है कि एक आपके पास में एक इरेशनल नंबर जो वो आने वाला है। अच्छा ठीक है, इतनी बात समझ में आती। एक इरेशनल नंबर में अगर एक इरेशनल नंबर को ऐड करते हो, मल्टीप्लाई करते हो, सब्ट्रैक्ट करते हो तो क्या आएगा, जरा सोचो एक बार खुद से सोचो कि ऐसा करने पे क्या आएगा। तो यहां पे मैं ऐसा बोलूंगा may be, may be rational, may be irrational और मे बी, और मे बी रैशनल। यहां से बच्चों कुछ भी आ सकता है। जब तक हम उन रैशनल और इरेशनल नंबर्स को, दोनों इरेशनल नंबर्स को देखेंगे नहीं तब तक हम नहीं बता सकते कि इनका रिजल्टेंट जो वो रैशनल आएगा या इरेशनल। बहुत आसान सी भाषा में अगर मैं समझाऊं, एक एग्जांपल ले लेते हैं। टू प्लस रूट थ्री आपको पता है कैसा नंबर है, एक इरेशनल नंबर है। अगर मैं बात कर लूं एक इसी के अंदर टू माइनस रूट थ्री कैसा नंबर है, एक इरेशनल नंबर है। इन दोनों इरेशनल को अगर ऐड करते हो तो टू प्लस टू फोर, अगर इन दोनों को आप सब्ट्रैक्ट करते हो तो two root three that is irrational, अगर मल्टीप्लाई करते हो तो वन that is rational. इसका मतलब रैशनल इरेशनल कुछ भी आ सकता है। ये जब तक हम बच्चों यहां पे लिखेंगे नहीं तब तक अपने पास में क्लैरिटी जो इस चीज की नहीं आएगी। तो ये बस इसकी छोटी सी बातें थी, आप नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं बच्चों, जो इनका बड़ा नंबर है रियल नंबर। रियल नंबर का बेसिकली मतलब क्या हो गया कि भाई इसके अंदर सारे रैशनल नंबर्स भी आ जाएंगे, सारे इरेशनल नंबर्स भी आ जाएंगे, एक भाषा में तो ऐसा बोल सकते हैं। और ये जो रियल नंबर्स है इसको रिप्रेजेंट बच्चों कैपिटल आर से किया जाता है। इसकी फॉर्मल डेफिनेशन देख लो क्या लिखा है, numbers which can be expressed on number line. और यहां पे जो बेटा नंबर लाइन लिखा है ना, यहां पे जो नंबर लाइन लिखा है इसके ब्रैकेट में एक्स एक्सिस भी लिख लेना, क्योंकि नंबर लाइन जो वो बेसिकली क्या होती है, ये एक्स एक्सिस होती है, जिसके अंदर यहां पे जीरो होता है, इधर वन टू थ्री ऐसे चलता है, इधर minus one minus two minus three, ये नंबर लाइन है। तो रियल नंबर हमने क्या बोला, एक कोई भी ऐसा नंबर जिसको इस नंबर लाइन पे आप प्लॉट कर सकते हो, वो नंबर जो वो रियल नंबर है। अब अगर मान लो आपसे पूछूं कि एक और दो, वन और टू के बीच में, वन और थ्री के बीच में कितने रियल नंबर है, बोलो, सबके माइंड में है ना टू। अरे नहीं बेटा, एक ही रियल नंबर थोड़ी है, इसके बीच में इनफाइनाइट रियल नंबर्स हैं। तो दो रियल नंबर्स के बीच में भी इनफाइनाइट रियल नंबर्स जो वो हो सकते हैं। तो ये सारी बात हो गई, यानी कि बेसिकली अब देखो इस चीज, चीज को हम कैसे दिखा सकते हैं, यानी कि जो रियल नंबर है बेसिकली वो माइनस इनफाइनाइट से लेके इनफाइनाइट तक के सारे के सारे जो नंबर्स होते हैं जो कि नंबर लाइन पे आप प्लॉट कर सकते हो, वो सारे नंबर बच्चों कौन से होंगे, रियल नंबर्स होंगे। क्लियर है ये चीज। अच्छा, इसी के अंदर हम सिंबल्स की अगर कुछ बात कर लें तो एक सिंबल आपको ऐसे आर प्लस दिखेगा, एक आपको ऐसे सिंबल are minus भी दिखेगा, एक सिंबल ये are not भी दिखेगा। तो मेरे साथ साथ में बोलते जाना इनका मतलब क्या है। आर प्लस नाम से बेटा समझ में आ रहा है कि कौन से नंबर्स लेने हैं, पॉजिटिव रियल नंबर्स लेने हैं। और पॉजिटिव रियल नंबर्स का मतलब कहां से स्टार्ट होते हैं, जीरो के थोड़ा सा बाद से। जीरो को हम इंक्लूड नहीं करेंगे, जीरो से लेके इंफिनिटी। अब ये इंक्लूड नहीं करेंगे, ब्रैकेट जो है इनका अलग-अलग मतलब होता है, आगे के आने वाले लेक्चर्स में हम सीखेंगे इन ब्रैकेट्स का क्या मतलब होता है, क्या इनका लेना देना होता है। बट आप अभी ये समझिए कि पॉजिटिव आर प्लस का मतलब होगा, मैं यहां पे लिख भी देता हूं बच्चों आपके लिए कि आर प्लस अगर कहीं पे लिखा है तो इसका मतलब है पॉजिटिव रियल नंबर्स। ये सिंबल्स बच्चों आपको ध्यान रखने हैं, क्योंकि कई जगह सिर्फ वो आर प्लस बोलेगा, आपको बताएगा नहीं कि R plus positive real numbers, आपको खुद से सोचना है। आर माइनस की अगर बात करें तो ये बच्चों माइनस इंफिनिटी से जीरो है, यानी कि negative real numbers. Similar way में आर जीरो, आर जीरो का मतलब क्या है, आर जीरो, are not बोलते हैं इसको, are not यानी कि जीरो नहीं लेना, बाकी सब कुछ लेना। तो मैं ऐसा बोल दूं कि ऑल रियल नंबर्स उसमें से जीरो जो उसको माइनस कर दो। जनरली, जनरली यहां पे जो ये जीरो लिखा होता है जो नोट लिखा होता है उसका मतलब यह होता है कि जीरो उसके अंदर इंक्लूड नहीं करना। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो कि मैं आई जीरो लिख देता हूं तो आई जीरो का मतलब क्या है, बेसिकली सारे इंटीजर्स एक्सेप्ट जीरो, यानी जीरो को नहीं लेना, बाकी सारे के सारे इंटीजर्स जो उसमें लेना है। जनरली आई जीरो का मतलब यह होता है, ठीक है। तो I think यहां तक आपको चीजें जो क्लियर हो गई होंगी। तो यहां तक जो बेसिकली खास बात थी वो अपने पास में रैशनल और इरेशनल नंबर से रिलेटेड थी। अब इसी में जो आपके पास में इंटीजर्स होते हैं उसके अंदर अलग-अलग कैटेगरीज होती हैं, उन कैटेगरीज के बारे में जल्दी से एक बार देख लेते हैं। पहली कैटेगरी यहां पे प्राइम नंबर होती है। प्राइम नंबर की यहां पे डेफिनेशन भी लिखी है। मोटा मोटी अगर बात करें तो एक ऐसा नेचुरल नंबर जो यहां पे लिखा हुआ है जो कि या तो वन से डिविजिबल हो या खुद से डिविजिबल हो। और आपको पता है दुनिया के सारे नंबर खुद से डिविजिबल होते हैं और वन से डिविजिबल होते हैं, इन दो से तो सभी डिविजिबल होते हैं। तो प्राइम नंबर बेसिकली वो होंगे जो इन दो के अलावा बेटा किसी और से डिविजिबल जो है वो नहीं हो रहे होंगे। अगर मान लो मैं इनके एग्जांपल्स की बात करूं, अच्छा इसके लिए ऐसा कुछ सिंबल नहीं है, इसके लिए ऐसा कोई सिंबल नहीं है बेसिकली कि, आ, जिससे हम इसको रिप्रेजेंट करें मैथमेटिकली। तो एग्जाम्पल के लिए अगर मान लो मैं आपको पूछूं कि भाई कौन कौन से, अ, प्राइम नंबर है, तो आपको पता होगा जैसे 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, ये सारे के सारे नंबर्स बच्चों कैसे हैं, प्राइम नंबर्स। या फिर आप ऐसा भी बोल सकते हो कि कोई एक ऐसा नंबर जिसके दो ही फैक्टर हो रहे हों, एक वो खुद और एक वन, इन दो के अलावा और कोई फैक्टर नहीं हो रहा है तो वो प्राइम नंबर होगा। अच्छा ठीक है सर, ये बात समझ में आ गई। अब इन प्राइम नंबर्स को अगर आप नोटिस करो तो एक चीज देखो भाई, ये ओड, ये ओड, ये ओड, ये ओड, यानी कि आगे आने वाले सारे प्राइम नंबर्स ओड होंगे, लेकिन ये एक अकेला प्राइम नंबर ऐसा है बच्चों जो कैसा है, इवन है। तो इसी बात को नोट डाल के लिख दें क्या, नोट डाल के लिख दें क्या, two is, two is only even prime number, two is only even prime number. बस इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। बाकी के आने वाले जितने भी प्राइम नंबर्स होंगे बेटा वो कैसे प्राइम नंबर्स होंगे आपके पास में, ओड प्राइम नंबर्स जो वो मिल रहे होंगे। ठीक है, तो, अ, बहुत ज्यादा चीजें इसके अंदर कुछ है नहीं। आगे चलते हैं, जो प्राइम नंबर नहीं होंगे वो कंपोजिट नंबर होंगे। या मैं उल्टा ऐसा बोल दूं कि जैसे हमने बोला कि एक ऐसा नेचुरल नंबर जिसके दो ही फैक्टर हो रहे हैं वो कैसा होगा, प्राइम नंबर। कोई एक ऐसा नेचुरल नंबर जिसके दो से ज्यादा फैक्टर अगर हो जाएं तो वो कंपोजिट नंबर होगा। और यहां पे भी ये ऐसा ही लिखा, if it has at least three distinct फैक्टर्स। तो <coughs> सॉरी, अगर मान लो मैं सबसे पहले बात करूं इसके एग्जांपल की, इसके एग्जांपल की अगर हम बात करें तो पहला कंपोजिट नंबर सबसे छोटा कौन होगा? क्या वन कंपोजिट नंबर? अच्छा, वन बहुत ही खास है। वन जो है वो ना ही तो प्राइम नंबर में काउंट होगा और वन जो है वो ना ही कंपोजिट नंबर में काउंट होगा। वन प्राइम नंबर भी नहीं है और वन जो वो कंपोजिट नंबर भी बच्चों नहीं है। चलिए, तो वन नहीं है, टू आपको पता है प्राइम नंबर था, थ्री आपको पता है प्राइम नंबर था, तो ये लीजिए फोर पहला नंबर। आपको पता है ना फोर के कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं? वन होता है, टू होता है, फोर होता है, यानी तीन मिलने, और एटलीस्ट हमने ये तो बोला कि तीन जिसके मिल जाएंगे वो कैसा होगा आपके पास में, कंपोजिट नंबर होगा। जैसे फोर के बाद में अगली हम बात अगर कर ले तो सिक्स, सिक्स भी होगा, उसके बाद अगर अगली बात करें एट, नाइन, ये सारे के सारे नंबर जो बच्चों कैसे नंबर्स हैं, कंपोजिट नंबर है। तो यहां पे इस बात को भी हम लिख सकते हैं, four is, four is smallest, four is smallest composite number, four is smallest composite number. Four जो बच्चों सबसे छोटा कंपोजिट नंबर जो वो आपके पास में मैथ्स में होता है। ठीक है, तो ये भी बस इतनी सी गणित है, कोई खास चीज नहीं है इसमें। आगे चलते हैं को प्राइम नंबर। अब देखो इनकी इंपॉर्टेंस क्या है, मतलब ये आपको पता क्यों होना चाहिए, क्योंकि मैथ्स में जब आपके पास में सवाल आएंगे तो मान लो कि किसी सवाल का आंसर फोर आ गया, तो वो कई बार आपसे आंसर में ऐसा नहीं पूछेगा कि इसका आंसर फोर फाइव सिक्स, ऐसे भी पूछता है। कई बार वो ऐसे पूछता है कि आपका जो आंसर आया है वो कंपोजिट नंबर है क्या, वो प्राइम नंबर है क्या, अगर दो आंसर आए रहे तो वो नंबर आपस में को प्राइम नंबर्स है क्या, क्या है। तो को प्राइम नंबर्स देखो क्या होते हैं, टू नेचुरल नंबर्स। यहां पे काफी बार जो कंफ्यूजन होता है, बहुत बड़ा कंफ्यूजन नाम से हो जाता है। को प्राइम का मतलब पहली चीज हम ऐसा समझते हैं कि दो प्राइम नंबर्स के बारे में बात हो रही है, इसीलिए बच्चों मैंने क्लियरली यहां पे लिख दिया है कि वो नंबर्स प्राइम होना जरूरी नहीं है, वो दोनों नंबर्स जो प्राइम होना बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। तो two natural numbers are called co prime if their HCF is one, if their HCF is one. HCF का मतलब क्या होता है? Highest common factor. अरे बचपन में कॉमन लेना पढ़ा है ना सबने, जिसका कॉमन फैक्टर वन आ रहा हो ऐसे नंबर्स को प्राइम नंबर्स होते हैं। अगर मान लो मैं आपको बात कर लूं, अगर मैं आपको आपके सामने बात कर लूं कि भाई टू और थ्री, यानी कि जिसका एचसीएफ वन आ रहा है, यानी इन दोनों में कुछ कॉमन फैक्टर नहीं आ रहा है। टू थ्री की बात कर ली हमने, थ्री फोर की हमने बात कर ली, थ्री फाइव की हमने बात कर ली, फाइव सेवन की बात हमने कर ली, कोई भी हम अगर बात कर ले इस तरीके से सारे के सारे नंबर जो बच्चों कैसे नंबर्स हैं, को प्राइम नंबर्स है। अब मान लो कि अगर मैं यहां पे स्पेशल कुछ इसके बारे में बात आपको बताऊं, थोड़ा सा आपने नोटिस अगर किया हुआ हो, बच्चों आप दुनिया के कोई भी दो कॉन्जुगेटिव नेचुरल नंबर्स पकड़ लो, कोई भी दो, तो मैं पहला पॉइंट यही लिख रहा हूं, any two consecutive, any two consecutive, any two consecutive natural numbers, any two consecutive natural numbers, any two consecutive natural numbers are co-prime numbers, co-prime numbers. कोई भी दो लगातार वाले इंटीजर बच्चों आप पकड़ लो या नेचुरल नंबर उसको हम बोलते हैं, तो वो हमेशा कैसे होंगे, को प्राइम नंबर्स होंगे। इसके अलावा any two prime numbers, any two prime numbers are co prime numbers. क्या बात की बच्चों हमने कि कोई भी दो प्राइम नंबर ले लो, जैसे टू फाइव आप ले लो, थ्री फाइव ले लो, सेवनटीन नाइनटीन ले लो, कोई भी दो प्राइम नंबर ले लो, अगर कोई भी दो प्राइम नंबर आप लोगे तो वो हमेशा आपस में बच्चों कैसे होंगे, को प्राइम नंबर्स होंगे। और इसके अलावा मैंने आपको बताया कि कोई कॉन्जुगेटिव नेचुरल नंबर्स अगर आपके पास में है तो वो भी हमेशा कैसे होंगे, को प्राइम। कोई भी नंबर आप ले लो, जैसे मान लो मैंने एक यहां पे टेन ले लिया, एक थर्टी सेवन ले लिया, तो ये आप देख पा रहे हो कि इन दोनों का एच सी एफ वन आएगा, यानी इन दोनों में कोई भी वन के अलावा कोई इनका कॉमन फैक्टर जो है बच्चों नहीं है। तो ये भी आपके पास में कैसे होंगे, आ, बिल्कुल को प्राइम नंबर जो आपके पास में रहने वाले हैं। तो आपको आइंदा से हमेशा I hope याद रहेगा, को प्राइम का मतलब जिनका कोई भी फैक्टर जो है वो कॉमन ना हो। और जो दूसरी इंपॉर्टेंट बात थी वो क्या थी कि को प्राइम नंबर्स का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि वो दोनों नंबर्स आपके पास में प्राइम जो है वो होने चाहिए। ठीक है बच्चों, चलिए आगे की बात कर लेते हैं, ट्विन प्राइम नंबर। अब ट्विन प्राइम नंबर देख लो क्या है, if the difference between any two prime numbers is two, ये आसान है, ट्विन प्राइम तो इसका मतलब यहां पे जो नाम में लिखा है वही इसका मतलब भी है। प्राइम का मतलब दो प्राइम नंबर होने चाहिए, ट्विन प्राइम का मतलब क्या हो गया कि उन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो कितना होना चाहिए, मतलब वो कॉन्जुगेटिव प्राइम नंबर्स होने चाहिए। If the, if the difference between two prime numbers is two, मतलब सॉरी कंसेक्यूटिव प्राइम नंबर होना जरूरी नहीं है क्योंकि सारे कंसेक्यूटिव प्राइम नंबर्स के बीच का डिफरेंस है वो टू नहीं होता है, तो ये अपने माइंड से निकाल देना वापस से। बेसिकली uh, हमने ऐसा बोला कोई भी दो प्राइम नंबर आप उठाओ, अगर उनके बीच का डिफरेंस टू है, जैसे कि थ्री फाइव अगर मान लो मैंने ले लिया, इनका डिफरेंस टू है, तो ये दोनों नंबर्स जो बच्चों कैसे नंबर्स हैं, को प्राइम नंबर्स है, सॉरी ट्विन प्राइम नंबर्स है। अगर हम बच्चों फाइव सेवन ले लें तो ये कैसे नंबर्स हैं आपके पास में, ट्विन प्राइम नंबर्स है। अगर मैं सेवनटीन नाइनटीन ले लूं तो ये नंबर्स आपके पास में कैसे नंबर्स है, प्राइम ट्विन प्राइम नंबर्स है। इलेवन थर्टीन ले लूं तो ये ट्विन प्राइम नंबर्स है। तो तीन चीजें हमने दोबारा से एक बार आपको रिपीट करवा देता हूं, आंखें बंद कर लो, सुन लो। प्राइम नंबर के बारे में हमने बात की, प्राइम नंबर वो नंबर्स थे जिनका फैक्टर या तो वो खुद हो या वन हो। उसके बाद सेकंड हमने बात की कंपोजिट नंबर्स की। कंपोजिट नंबर्स बच्चों वो थे जिनके कम से कम तीन फैक्टर जो है वो होने चाहिए। थर्ड हमने बात की को प्राइम नंबर्स की। को प्राइम नंबर्स जो है वो बेसिकली आपके पास में क्या थे, ऐसे प्राइम नंबर्स जिनका कॉमन फैक्टर वन हो, वन के अलावा कोई कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए। अगली हमने बात की ट्विन प्राइम नंबर्स की। ट्विन प्राइम नंबर्स का मतलब एक दो ऐसे प्राइम नंबर्स आपके पास में थे जिनका डिफरेंस जो है वो टू आ रहा था, तो वो आपके पास में कैसे थे, ट्विन प्राइम नंबर्स। तो ये सारी बातें हो गई जो रियल, जो अपनी वास्तविक दुनिया है उसके बारे में बात हो गई। सारे नंबर्स के बारे में बच्चों हमने बात कर ली है यहाँ पे, जितने भी टाइप के जो नंबर्स हो सकते थे रियल दुनिया में। अब यहाँ पे कॉम्प्लेक्स नंबर, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था, इसको जेड, कटा हुआ जेड जो ऐसे इसको रिप्रेजेंट किया जाता है। आपके इलेवेंथ क्लास में ही, आ, या मतलब हम ऐसा बोलते हैं जेई के सिलेबस में एक कंप्लीट चैप्टर होता है कॉम्प्लेक्स नंबर, वहां पे इसके बारे में डिटेल में हम बात करेंगे। बट यहां पे अगर थोड़ी सी इमेजिनरी नंबर का अगर मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे दूं तो इमेजिनरी नंबर बेसिकली क्या होता है, आप एक चीज समझना। जैसे अगर मान लो कि मैंने कहीं पे ऐसा लिखा x square plus one equals to zero, तो यहां से आपको पता है एक्स स्क्वायर की वैल्यू जो वो क्या आएगी, माइनस वन। अब ये बात थोड़ी सी माइंड में सेट नहीं हो रही, कैसे? जो लेफ्ट हैंड साइड है किसी भी रियल नंबर का जो स्क्वायर है वो हमेशा एक पॉजिटिव नंबर आता है, but right hand side negative लिखी हुई है, तो पॉजिटिव इक्वल्स टू नेगेटिव ऐसा वास्तविक दुनिया में पॉसिबल नहीं है, बट जो इमेजिनरी दुनिया है उसके अंदर ऐसा पॉसिबल है। और यहां से जब हम x को लिखते हैं तो हम ऐसा बोल देते हैं ये अंडर रूट के अंदर माइनस वन आ गया। अंडर रूट के अंदर माइनस वन कभी देखा है क्या? अरे नहीं सर, नहीं देखा। तो बस अब देख लो, यही बच्चों इमेजिनरी दुनिया है, यही आपके पास में जो है वो कैसी दुनिया है, इमेजिनरी दुनिया है, काल्पनिक दुनिया है। और इसी ये जो काल्पनिक जो चीज है ना, अंडर रूट के अंदर माइनस वन, इसी को एक नाम दिया जाता है आयोटा, जिसको ऐसे स्मॉल आई से बच्चों रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ये आपके पास में एक कॉम्प्लेक्स नंबर होता है और इसको रिप्रेजेंट करने का जो जनरल स्टैंडर्ड तरीका होता है z is equal to a plus iota b लिखा होता है। यहां पे a और b जो बच्चों कैसे नंबर्स हैं, रियल नंबर्स हैं। तो अभी के लिए बस आप इतना ध्यान रखिए। अब आगे अगेन आयोटा को हम डिटेल में भी कॉम्प्लेक्स नंबर जब पढ़ रहे होंगे तो वहां पे डिटेल में बच्चों इसकी सारी की सारी बातें जो है वो कर रहे होंगे। तो ये आपका जो हमने basic maths का फर्स्ट लेक्चर स्टार्ट किया था उसमें स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि हम दो चीजों के बारे में बच्चों आज के लेक्चर में पढ़ने वाले हैं, जिनमें फर्स्ट नंबर थ्योरी था वो यहां पे अपना कंप्लीट होता है। जो सेकंड पार्ट है एचसीएफ एंड एलसीएम, उनके बारे में बच्चों मैं आपको थोड़ा सा जो आइडिया दे देता हूं कि वो क्या होते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं सबसे पहले एचसीएफ के बारे में। तो एचसीएफ, अब देखो इसमें कुछ कुछ चीजें तो आपने जो बचपन में पढ़ी हुई है, वापस से मैं वही चीज आपको बता देता हूं। एचसीएफ का मतलब आपको सबको पता होगा, क्या मतलब होता है भाई इसका, highest common factor, highest common factor, highest common factor.
तो इसी के बारे में अगर हम मान लो कि सबसे पहले बात कर ले कि भाई इसमें इसमें कैसे जो वो हम चीजें जो वो निकालेंगे, कैसे जो चीजें इसके अंदर हम फाइंड करेंगे एचसीएफ। तो आ, अगर मान लो कि मैं बिल्कुल ही बेसिक सी आपको थोड़ी सी बात बताऊं, तो जो आपने बिल्कुल बचपन में पढ़ी हुई अगर हम उसकी बात कर ले। अच्छा, इससे पहले भी जो हमने थोड़ी सी बात की है एचसीएफ की, जैसे प्राइम नंबर्स वगैरह में, जैसे आपको पता है अगर मान लो मैं ऐसे बोल दूं कि एचसीएफ ऑफ टू एंड फाइव, ये बताइए तो ये कितना होगा, बताओ जरा कितना होगा, वन होगा, क्योंकि इन दोनों में कुछ भी कॉमन फैक्टर जो वो आ ही नहीं रहा, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर की बात हम कहां से करेंगे। चलिए अगली बात मैं पूछ लेता हूं आपसे। अगर मान लो कि मैंने आपसे पूछा कि भाई आप आ, टू और फोर जो है इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर बताइए, तो वो आप क्या बताओगे, वो आप टू बताओगे, यस और नो। एक और पूछ लेता हूं आपसे आसान सा, एचसीएफ ऑफ अगर मान लो मैंने थ्री और नाइन का पूछ लिया तो ये कितना होगा, थ्री। यानी कि कोई भी दो नंबर जिनके अंदर जो कॉमन फैक्टर जो हाईएस्ट है वो कितना आ रहा है बेसिकली उसके बारे में हम बात करते हैं। चलिए ये एचसीएफ की बात होगी जो बेसिक वाली बात है। अभी मैं पहले आपको सिर्फ बेसिक वाली चीज बता रहा हूं। आ, इधर हम सेकंड लिख लेते हैं एलसीएम। ये क्या होगा भाई, least common multiple, least common multiple. इसका मतलब बेसिकली क्या है कि दो नंबर्स का एलसीएम एक ऐसा नंबर होगा, सुनना ध्यान से, है ना, बचपन में देखा आपने, दो नंबर्स का एलसीएम एक ऐसा नंबर होगा जो कि दोनों नंबर से डिविजिबल हो और वो सबसे छोटा नंबर बेसिकली होना चाहिए। जैसे कि अगर मान लो कि मैं यहां पे अगेन एग्जांपल्स की बात करूं, आप सब बहुत ही समझदार बच्चे हो तो जल्दी जल्दी से मेरे को इसका आंसर जो आप बताते जाओगे। आ, सबसे पहले अगर मान लो यार मैं आपसे पूछूं कि भाई एलसीएम बता दो मेरे को, आप किसका बता दो, आ, बहुत ही बेसिक से हम बात कर लेते हैं कि भाई टू और फोर का आप मेरे को एलसीएम बता दो, तो आप बताओ जरा कितना बताओगे, टू और फोर का एलसीएम कितना, फोर, क्योंकि फोर जो है वो सबसे छोटा ऐसा नंबर है जो कि टू से भी डिविजिबल है और फोर से भी डिविजिबल है। जी सर बिल्कुल बात समझ में आ गई। अच्छा मान लो मैं आपसे ऐसा पूछ लूं कि एलसीएम ऑफ टू फोर एट बता दो जरा, एलसीएम ऑफ टू फोर एट, टू फोर और एट का एलसीएम कितना होगा, तो आप खट से बोल दोगे कि सर ये कितना होगा, एट होगा। अच्छा चलो बहुत बढ़िया, जल्दी जल्दी से आंसर देना, जल्दी जल्दी से सभी आंसर देना। एलसीएम ऑफ थ्री सिक्स नाइन कितना होगा, नाइन। अरे यही सोच रहे हो ना, गलत है गलत है, यही तो, यही जल्दबाजी बच्चों आपको नहीं करनी, यही जल्दबाजी बहुत कॉमन कॉमन सी मिस्टेक होती है एक्चुअल में मैथ्स में, तो ये मिस्टेक इस टाइप की आपको नहीं करनी। अरे भाई नाइन जो थ्री से तो डिविजिबल है, नाइन से भी डिविजिबल है, बट क्या ये सिक्स से डिविजिबल है क्या? नहीं है। तो ऐसा कौन सा नंबर होगा जो कि इन तीनों से डिविजिबल और सबसे छोटा हो, तो वो आपके पास में बच्चों क्या आएगा, आपके पास में एटीन आएगा। तो ये यहां पे जो आपने बचपन में बात की उनके बारे में मैंने बोला। अब यहां पे मैं आपको जो एक खास चीज बता रहा हूं, इसमें भी बहुत कुछ आपने पढ़ा होगा पहले एलसीएम ऑफ। अब अगर मान लो कि मैं रैशनल नंबर टाइप से लिखूं, LCM of A upon B, C upon D and E upon F, इस टाइप से बच्चों आपके पास में तीन नंबर जो है वो लिखे हुए हैं। क्या लिखे हुए? तीन नंबर लिखे हुए हैं, इनका एलसीएम लेना है। तो आप क्या करोगे, जो न्यूमरेटर में यहां पे बच्चों नंबर्स लिखे हुए हैं इनका आप क्या ले लोगे, ए सी ई, इन तीनों नंबर्स का आपको एचसीएफ ले लेना है। और यहां पे जो ये नीचे बच्चों तीन नंबर लिखे हैं इन तीनों नंबर्स का आपको क्या ले लेना है, यहां पे एलसीएम ले लेना है। तो ये यहां पे ये खास चीज बच्चों आपको ध्यान रखनी है कि इस टाइप से अगर रैशनल फॉर्म में नंबर्स कुछ आपके पास में आ रहे हैं तो उनका एलसीएम जो है आप कैसे फाइंड करोगे। I hope आपको ये क्लियर होगी। तो एक एग्जांपल मेरे को जल्दी से बता दो। अगर मान लो मैंने ऐसा लिख दूं एलसीएम ऑफ, अ, वन बाई टू लिख दिया मैंने, थ्री बाई फाइव लिख दिया मैंने, और एक और कोई नंबर हम ले लेते हैं जैसे कि फाइव बाई सिक्स हम ले लेते हैं, फाइव बाई सिक्स, इसका एलसीएम निकालना है। तो बताइए कैसे निकालेंगे। ऊपर जो नंबर है भाई उनका एचसीएफ लिखना है, है ना, एक बार लिख देता हूं मैं, एचसीएफ ऑफ वन थ्री फाइव एंड जो नीचे आपके पास में नंबर्स हैं उनका क्या लिखूंगा यहां पे एलसीएम। अब बताइए जरा वन थ्री फाइव इसका एचसीएफ का मतलब कॉमन फैक्टर, सबसे छोटा कॉमन फैक्टर, कॉमन लेना है एचसीएफ का मतलब, तो वो वन है, और एलसीएम टू फाइव सिक्स, एक ऐसा नंबर सबसे छोटा जो कि टू से भी डिविजिबल हो, जो कि फाइव से भी डिविजिबल हो, जो कि सिक्स से भी डिविजिबल हो, तो वो बच्चों आपके पास में सबसे छोटा कितना आता है थर्टी। तो ये यहां पे वन अपॉन थर्टी जो है वो क्या होगा, इसका एलसीएम जो वो आपको मिल जाएगा। तो बस ये वाली चीज जो आपको ध्यान रखनी है। इसी में चलिए हम थोड़ी सी और आगे की अगर कुछ कहानियों की बात कर लेते हैं कि, अ, ये जो आपके पास में रैशनल नंबर्स होते हैं, इरेशनल नंबर्स होते हैं, इनके बारे में आपका क्या ख्याल है, इनका जो एलसीएम है। अच्छा, उससे भी पहले अगर मान लो मैं एक बिल्कुल ही थोड़ा सा अलग टाइप से, अगर एल्जेब्रिक टाइप से अगर मैं आपसे पूछूं, अ, अगर आपको इसका एलसीएम निकालना है तो I think आपको निकालना आता होगा, आ, नहीं भी आता तो अभी हम सीख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और ये यहां पे हमने ऐसा ले लिया, इसका एलसीएम जरा सभी अपनी अपनी नोटबुक में लिख के देखो कि इसका एलसीएम क्या आएगा। तो इसका एलसीएम आप देख पा रहे हो, एक तो यहां पे एक्स क्यूब आ रहा है तो ये एक्स क्यूब ले लिया, और एक यहां पे कौन आ रहा है, एक्स प्लस वन आ रहा है। तो ये आपके पास में एक ऐसा फैक्टर होगा जो कि इससे भी डिविजिबल है, इससे भी डिविजिबल है, और इससे भी आपके पास में क्या डिविजिबल है। तो यही बच्चों क्या हो जाएगा आपके पास में इसका एलसीएम। चलिए अब जो मैं यहां पे आपको एक खास जो बात बताने वाला था उसके बारे में आपके साथ में थोड़ी सी चर्चा की जाए, देखते हैं आपको कितनी चीजें जो समझ में आ रही हैं। तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं भाई एलसीएम ऑफ, एलसीएम ऑफ एक अगर मान लो आपके पास में रैशनल नंबर है और एक दूसरा जो वो भी रैशनल नंबर। अब क्यों लिखूंगा मैं बार बार रैशनल नहीं, क्यों का मतलब समझ में आना चाहिए क्या है रैशनल नंबर। चलिए अब अगर मान लो मैं एक दूसरी बात कर लूं कि एलसीएम ऑफ एक रैशनल और एक इरेशनल, एक अगर मान लो मैं तीसरी बात कर लूं एलसीएम ऑफ Irrational and irrational. तो आप मेरे को बस ये बता दो कि इन तीनों में से कौन सा पॉसिबल है और कौन सा पॉसिबल नहीं है। अपनी अपनी नोटबुक में ईमानदारी से पहले लिखो कि इनमें से कौन कौन सा पॉसिबल और फिर आंसर मैच करो। तो भाई दो रैशनल नंबर का एलसीएम बिल्कुल पॉसिबल है। दो, एक रैशनल और एक इरेशनल नंबर का एलसीएम कभी भी पॉसिबल नहीं है। अरे यार खुद ही सोच के देखो, एलसीएम का मतलब क्या बोला था? लीस्ट कॉमन मल्टीपल। इसका मतलब हमने क्या बोला था कि एक ऐसा नंबर जो कि दोनों नंबर से डिविजिबल हो, तो भाई इरेशनल नंबर से डिविजिबल कैसे होगा? जो और इरेशनल से तो वो रैशनल से कैसे डिविजिबल होगा? तो इसका मतलब एक अगर आपके पास में रैशनल नंबर है, एक इरेशनल नंबर है, तो उसका कभी भी एलसीएम पॉसिबल नहीं है। अब दोनों अगर इरेशनल है तो उनका एलसीएम पॉसिबल है कि नहीं है, तो ये बच्चों डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है, depends upon, depends upon, depends upon family of, depends upon family of irrational numbers. क्या मतलब है इसका, उसके बारे में बात करेंगे। यानी कि अगर दो आपके पास में बच्चों इरेशनल नंबर है तो उनका एलसीएम तब पॉसिबल है जब वो एक ही परिवार से आ रहे हैं। अगर वो एक ही परिवार से आ रहे हैं तो उनका एलसीएम पॉसिबल है, बट अगर वो अलग-अलग परिवारों से आ रहे हैं तो उनका एलसीएम ऐसे केस में पॉसिबल नहीं होगा। चलिए क्या मतलब है, पहले तो मैं इसको थोड़ा सा आपको एग्जांपल के थ्रू बता देता हूं। जैसे अगर मैं आपको पूछूं कि भाई LCM of two and root three, इनका एलसीएम बताओ, तो आप खट से बोल दोगे नहीं होता सर, ये नहीं होता, ये तो बहुत आसान है, एक रैशनल नंबर है, एक इरेशनल नंबर है। आपने अभी अभी बताया कि एक रैशनल और एक इरेशनल का एलसीएम कभी पॉसिबल नहीं है। आई बात समझ में? चलिए अगली बात कर लेते हैं भाई, ये अगर बात समझ में आ गई तो और अगली बात कर लेते हैं। यहां पे एलसीएम ऑफ, अब मैं दो इरेशनल वाले की बात आपसे कर रहा हूं, अब दो इरेशनल वाले की बात कर रहा हूं, मैं ध्यान से समझना बेटा। एक मैंने बोल दिया यहां पे रूट टू, एक मैंने यहां पे बोल दिया रूट थ्री। अच्छा एक चीज, एक चीज, एक चीज, एक चीज एलसीएम के बारे में मैं आपको खास चीज बता देता हूं पहले, आ, उसके बाद में वापस इस पे आते हैं तो आपको थोड़ी सी और क्लैरिटी आएगी, थोड़ी सी और क्लैरिटी आएगी, थोड़ी सी और अंडरस्टैंडिंग आपकी आएगी, है ना। वापस आ रहे हैं हम, वापस आएंगे उस चीज पे, आ, रैशनल और इरेशनल वाले पे, ताकि और अच्छे से आपको समझ में आ जाए। आ, बहुत बेसिक सी बात मैं आपको बता देता हूं। अगर मान लो LCM of A and B, कोई भी दो नंबर है और इनका एलसीएम सी आ रहा है, बहुत काम की बात है बच्चों। क्या बोला मैंने? If LCM of A and B is C, then, then C by A and C by B must be, must be integers.
क्या बोला? अगर कोई भी दो नंबर हो या दो से ज्यादा हो, अगर उनका एलसीएम हमने बोला कि कोई एक तीसरा नंबर सी आ रहा है, तो उस सी को अगर बेटा उन दोनों नंबर से अलग-अलग अगर आप डिवाइड करते हो तो वो हमेशा एक इंटीजर आना चाहिए। ये बात आपको अपने माइंड में बढ़िया से सेट कर लेनी है। अगर एग्जांपल्स की हम बात कर लें, जैसे मान लो कि मैंने आपको बोला, आपको सबको पता है कि अभी अभी हम फिर से मैं आपको बता देता हूं कि अगर टू और फोर का एलसीएम आपसे पूछा जाए तो वो कितना होता है? फोर। अब ये देखो जो फोर है ना, इस फोर को अगर आप टू से डिवाइड करोगे तो two, that is an integer. Four को अगर फोर से डिवाइड करोगे तो कितना? One, that is also an integer. अगर मान लो मैं आपसे पूछूं एलसीएम ऑफ, uh, टू थ्री फाइव, तो आप कितना बोलते हो भाई? आपको सबको पता है कि एलसीएम आता है थर्टी। अब थर्टी को देखो टू से डिवाइड करो इंटीजर, थर्टी को थ्री से डिवाइड करो इंटीजर, थर्टी को फाइव से डिवाइड करो इंटीजर। अब बस आंखें बंद कर लो, आंखें बंद कर लो और सोचना मेरी बात को, मैं जो बोल रहा हूं उसको ध्यान से समझ लो। दो या दो से ज्यादा नंबर्स का एलसीएम अगर कोई एक नंबर आ रहा है, उस नंबर को अगर उन सारे नंबर्स से आप डिवाइड करोगे जिनका एलसीएम आपने लिया है, तो वो हमेशा हमेशा एक इंटीजर आना चाहिए। बस ये बात जो वो अपने माइंड में आप अच्छे से सेट कर लीजिए। अब अगर ये सेट हो चुकी है तो अब यहां पे आपको ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। अदरवाइज दिक्कत क्या आती है बेटा, दिक्कत क्या आती है, हम कई बार इसका एलसीएम जो रूट सिक्स बोल देते हैं, जो कि गलत है। क्योंकि देखो रूट सिक्स को अगर आप रूट टू से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, रूट थ्री। तो अपनी बात फेल हो गई ना, जो अभी अभी हमने बोला कि जो एलसीएम आता है अगर उसको उस नंबर से डिवाइड करेंगे तो वो इंटीजर आना चाहिए। तो यानी आप तो सिंपल ये देख लिया करो, अगर कई बार क्या होता है कि हम गलत एलसीएम भी ले लेते हैं, लेकिन वो एलसीएम लेने के बाद अगर आपने नंबर से डिवाइड कर दिया, इंटीजर नहीं आया, तो समझ जाना कि आपने कोई ना कोई भी लोचा जो यहां पे कर दिया है। तो एक और मैं एक दो एग्जांपल और बता देता हूं। जो हम यहां पे सेम परिवार की बात कर रहे थे कि अगर दो इरेशनल सेम फैमिली से बिलोंग करते हैं तो उनका भाई, अ, जो वो यहां पे पॉसिबल है, यानी कि, यानी कि मैं ऐसा बोल दूं, एक रूट टू बोल दूं, एक थ्री रूट टू बोल दूं। अब इनका एलसीएम आपसे पूछ लूं, इनका एलसीएम आपसे पूछ लूं तो बताओ क्या जवाब दोगे आप? मैं देता हूं इसका जवाब, इसका एलसीएम आएगा, इसका एलसीएम बिल्कुल पॉसिबल है और वो है थ्री रूट टू। ये इरेशनल था, ये भी इरेशनल था, फिर भी इन दोनों का, फिर भी इन दोनों का क्या आया है, यहां पे एक एलसीएम आया है। ये एलसीएम सही है, पता कैसे चले? डिवाइड करके देख लो ना। थ्री रूट टू को रूट टू से डिवाइड किया थ्री इंटीजर, थ्री रूट टू को थ्री रूट टू से डिवाइड किया one, that is also an integer.
इसका मतलब ये दोनों सेम परिवार से थे। कौन सा परिवार था इनका? इनका परिवार था ये दोनों रूट टू वाला जो इरेशनल नंबर का जो प्रजाति है, जो रूट टू इरेशनल नंबर का जो परिवार है, उससे ये दोनों बिलोंग कर रहे थे। बट यहां पे क्या हो रहा था, एक रूट टू वाले परिवार से आ रहा था, एक रूट थ्री वाले परिवार से आ रहा था, इसलिए उसका हमने बोला था कि एलसीएम जो पॉसिबल नहीं है। चलिए एक बात और कर लेते हैं, एक बात और कर लेते हैं। अगर मान लो मैंने पाई और पाई स्क्वायर का एलसीएम आपसे पूछ लिया तो बताओ क्या होगा? खुद से आंसर देना है, खुद से आंसर देना नहीं होगा। एक पाई स्क्वायर का परिवार है, एक पाई का परिवार है, दोनों अलग-अलग परिवार हैं, तो इनका एलसीएम नहीं होगा। यानी दो इरेशनल नंबर का, दो इरेशनल नंबर का एलसीएम तभी पॉसिबल है जब वो सेम परिवार से बच्चों बिलोंग करते हैं। एक लास्ट एग्जांपल और लिख लेते हैं यहां पे। अगर मान लो मैंने ऐसे बोल दिया कि भाई टू पाई और थ्री पाई इनका एलसीएम क्या होगा, तो क्या इनका एलसीएम पॉसिबल है? जी सर बिल्कुल पॉसिबल है, और वो सिक्स पाई है। अब इन दोनों टू पाई भी इरेशनल था, थ्री पाई भी इरेशनल था, बट वो दोनों पाई वाले इरेशनल परिवार से थे। उनको अगर आपने डिवाइड कर दिया, सॉरी सिक्स पाई आया एलसीएम, टू पाई से डिवाइड किया थ्री इंटीजर, थ्री पाई से डिवाइड किया two, that is also an integer. तो ये भाई एलसीएम और एचसीएफ की कहानी थी। एक और इंपॉर्टेंट चीज जो है उसके बारे में बात कर लेते हैं। नोट नंबर एक हो गया है ना। ये जो नोट बेटा मैं आपको लिखवा रहा हूं ना, ये नोट अपने जीवन में, अपने जीवन में अच्छे से सेट कर लेना, यही चीजें आपके जीवन में काम आती रहेंगी। अगले नोट की मैं क्या बात कर रहा हूं कि भाई कोई दो नंबर मैंने ले लिए एलसीएम ऑफ ए बी, कोई भी दो नंबर मैंने ले लिए एलसीएम, इनका सपोज एलसीएम जो है वो सी आ रहा है, और इन्हीं दो नंबर्स का अगर मान लो बच्चों मैंने एचसीएफ लिया तो वो डी आ रहा है। ध्यान से समझना मेरी बात को बेटा, इनके बारे में मैं क्या क्या बात कर रहा हूं। पहली चीज तो मैं बोल रहा हूं HCF is always less than LCM. HCF, दो नंबर का एचसीएफ बेटा, दो नंबर का एचसीएफ बेटा कभी भी उनके एलसीएम के बराबर या उससे बड़ा नहीं हो सकता। एच जब तक ये दोनों नंबर अगर हमने मान लो वन वन ही ले लिए तो वन वन का तो एचसीएफ भी वन है, एलसीएम भी वन है। इसके अलावा अगर आप कोई भी नंबर लोगे तो यहां पे हमेशा एचसीएफ जो वो एलसीएम से छोटा होगा। चलिए एक दूसरी बहुत ही काम की बात बता देता हूं आपको, बहुत ही मजेदार बात। देखना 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 कि यहां पे अगर ए और बी का आप मल्टीप्लाई करते हो तो वो सी और डी के मल्टीप्लाई के इक्वल आता है। अरे भाई ये बहुत काम की चीज है, ये बहुत काम की चीज है। क्या बोला हमने यहां पे, इस चीज को अगर मैं लैंग्वेज में लिखूं तो product of two numbers Product of two numbers is equals to product of product of HCF and LCM. बस ये बच्चों आपको ध्यान रखना है कि किन्हीं भी दो नंबर का अगर आप प्रोडक्ट करते हो तो उनका प्रोडक्ट उनके एचसीएफ और एलसीएम के इक्वल, उनके प्रोडक्ट के इक्वल आता है। जैसे अगर मान लो कि मैं आपको आ, कोई भी दो नंबर हम ले सकते हैं यहाँ पे, जैसे फोर और सिक्स ले लिया, फोर और सिक्स का एचसीएफ कौन बताएगा भाई? फोर और सिक्स का HCF, highest common factor two है इनका। एलसीएम की बात कर ले, एलसीएम का मतलब एक ऐसा नंबर जो कि फोर से भी डिविजिबल है, सिक्स से भी डिविजिबल है, वो क्या होता है? ट्वेल्व होता है। अब इन दोनों का प्रोडक्ट देखो ट्वेंटी फोर, इन दोनों का प्रोडक्ट देखो ट्वेंटी फोर, दोनों जो वो क्या आ रहे हैं बच्चों आपके पास में इक्वल आ रहे हैं। तो ये बच्चों आपके पास में एचसीएफ और एलसीएम की बिल्कुल बेसिक लेवल की जो है वो कहानी आपके पास में हो चुकी है। ठीक है, तो जल्दी से एक बार आज के लेक्चर को मैं समराइज कर देता हूं। नंबर थ्योरी के बारे में हमने बच्चों बात की, जिसमें हमने रियल नंबर्स के बारे में बात किया, फिर रियल नंबर में रैशनल इरेशनल नंबर्स क्या होते हैं उनके बारे में बात की, फिर रैशनल नंबर्स के अंदर भी जो इंटीजर्स होते हैं, नेचुरल नंबर्स होते हैं, होल नंबर्स होते हैं, उनके बारे में हमने बातचीत की। फिर हमने जो छोटी छोटी डेफिनेशंस होती हैं आपके पास में कि प्राइम नंबर क्या होता है, कंपोजिट नंबर क्या होता है, ट्विन प्राइम क्या होता है, को प्राइम क्या होता है, इसके बारे में हमने बात की। और फिर उसके बाद में हम आ गए थे एचसीएफ एंड एलसीएम वाले पार्ट पे, उसके बारे में हमने काफी काफी नई नई चीजें जो वो सीखी हैं। तो I hope आपको लेक्चर जो वो अच्छे से समझ में आया होगा। किसी टाइप का प्रॉब्लम, किसी टाइप का डाउट जो बच्चों आपको इसमें नहीं होगा, तो इन सारे नोट्स को आप अच्छे से बढ़िया तरीके से रिवाइज कीजिए और बीच में जहां जहां पे जो जो एग्जाम्पल्स हैं उनको अपना थॉट प्रोसेस उसमें दीजिए और एक बार फिर से उन क्वेश्चंस को आप खुद से जो बच्चों जरूर ट्राई करना। ओके स्टूडेंट्स, चलिए फिर मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट लेक्चर में।